हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। देखिए, आज की क्लास में मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर शुरू करने जा रहा हूँ जिसका नाम है कॉस्ट शीट। और न्यू सिलेबस दो हज़ार सोलह सीए इंटरमीडिएट में हर अटेम्प्ट में कोई ना कोई क्वेश्चन आपको इस चैप्टर से ज़रूर मिलता है। तो सबसे पहले आज की क्लास में हम स्टार्ट करते हैं कॉस्ट शीट। हाँ जी, पहला पॉइंट, कॉस्ट शीट का मतलब क्या है? कॉस्ट शीट का मतलब एक ऐसी स्टेटमेंट जो एक मैन्युफैक्चरर को ये बताते हैं कि जो गुड्स वो मार्केट में बनाकर बेचना चाहते हैं बनाकर बेचना चाहते हैं उस गुड्स को बनाने में उनकी cost कितनी है, उनकी सेल वैल्यू कितनी है और उनको प्रॉफिट कितना मिलेगा। अब पॉइंट है कि जो cost प्रॉफिट सेल मुझे निकालना है वो कौन से बेसिस पे निकालना है। मुझे मेरे पास दो ऑप्शन है, एक मेरे पास है एस्टिमेटेड बेसिस और दूसरा मेरे पास है एक्चुअल बेसिस। एक्चुअल बेसिस पे मुझे यदि आपका आंसर मुझे बताना है तो उसमें मुझे चार्टर्ड अकाउंटेंट से कांटेक्ट करना पड़ेगा, मतलब सीए से, जो मुझे ईयर एंड में सारी इंफॉर्मेशन एक्चुअल बेसिस पे दे देंगे कि ड्यूरिंग the year material कितने रुपए का यूज़ हुआ, लेबर कितने रुपए पे की गई, फैक्ट्री एक्सपेंसेस का खर्चा कितना हुआ, ऑफिस एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट का खर्चा कितना हुआ, सेलिंग डिपार्टमेंट का खर्चा कितना हुआ, टोटल cost हमारी पूरे साल में कितनी लगी। लेकिन ईयर एंड तक वेट नहीं कर सकते हम, क्योंकि यदि कोई कस्टमर साल के शुरू में या ड्यूरिंग the year किसी भी दिन हमारे पास आए और हमसे पूछे कि जो गुड्स आप हमें बनाकर बेचोगे उसकी सेलिंग प्राइस क्या है, यदि हम आपसे पाँच सौ यूनिट खरीदें तो क्या आप हमें हमारी प्राइस पे गुड दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। ये सारी चीज़ें यदि मुझे एस्टिमेटेड बेसिस पर निकालनी पड़े तो उसके लिए मुझे C M A cost and management accountant से मिलना पड़ेगा, जिनको बताया गया है कि यदि कोई आंसर आपको एस्टिमेटेड बेसिस पे देना है तो आप अपनी कैलकुलेशन किस तरीके से करेंगे। तो आज का सबसे पहला पॉइंट है कि यदि मुझे कोई गुड्स कस्टमर को बनाकर बेचना है और मुझे नहीं पता कि उसकी सेलिंग प्राइस कितनी है, तो सेलिंग प्राइस निकालने के लिए सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा? हाँ जी, सेलिंग प्राइस निकालने के लिए सबसे पहले मुझे cost का पता लगाना पड़ेगा, प्लस जितना प्रॉफिट मुझे चाहिए, estimated profit, expected profit, desire profit, वो प्रॉफिट मुझे जोड़ना पड़ेगा। तो यदि मेरी गुड्स की बनाने की जो cost है वो सपोज करते हैं सौ रुपये आएगी, यदि गुड्स को बनाने में मेरी cost सौ रुपये आती है और मुझे बीस रुपये का प्रॉफिट भी चाहिए, तो मैं अपने कस्टमर को सेलिंग प्राइस कितनी बताऊंगा? एक सौ बीस रुपये बताऊंगा। लेकिन एक सौ बीस रुपये सेलिंग प्राइस मैं कस्टमर को कब बता पाऊंगा? जब मुझे खुद पता हो कि जो गुड्स मैं बनाकर कस्टमर को दूंगा उसकी मेरी जो cost आएगी वो सौ रुपये आएगी। अब मुझे cost ही नहीं पता तो मैं अपने कस्टमर को सेलिंग प्राइस नहीं बता सकता।
ऐसे में आपके मन में एक बात आ रही होगी कि सर चार्टेड अकाउंटेंट से आप पूछ लो, वो आपको बता सकते हैं। तो बेटा चार्टेड अकाउंटेंट मुझे जो फाइनल अकाउंट्स बना के देंगे, इनकम स्टेटमेंट बना के देंगे, वो ड्यूरिंग the year का ईयर एंड में बना कर देंगे कि पूरे साल में कितने रुपए की सेल हुई, कितने रुपए की cost हुई, कितना मुझे प्रॉफिट मिला, वो सारी जानकारी मुझे ईयर एंड में देंगे, उससे पहले नहीं देंगे। इसका मतलब यदि कोई कस्टमर मेरे पास में एक जनवरी दो हज़ार बीस को आ जाए, पंद्रह जनवरी को आ जाए, पच्चीस मार्च को आ जाए, पंद्रह फरवरी को आ जाए और वो मुझसे एस्टिमेटेड बेसिस पे मुझसे पूछे कि जो गुड्स आप मुझे बनाकर दोगे उसकी सेलिंग प्राइस क्या रखी हुई है आपने, तो ऐसे केस में मुझे जो आंसर है वो cost अकाउंटेंट से पूछना पड़ेगा। और cost अकाउंटेंट जो स्टेटमेंट हमें बनाकर देंगे मैन्युफैक्चरर को, उसका नाम है कॉस्ट शीट। तो कॉस्ट शीट के लिए सबसे पहला पॉइंट है कि जिस ही मतलब जो भी गुड्स हम बनाकर बेचना चाहते हैं उस गुड्स को बनाने में हमारी cost कितनी लगी। तो कॉस्ट शीट एक स्टेटमेंट है जो cost अकाउंटेंट के द्वारा बनाई जाती है, क्या जानने के लिए? हाँ जी, कुछ पॉइंट से पहले समझना पड़ेगा। Prepared by cost accountant. हाँ जी, कौन से बेसिस पे हम बात करते हैं? कॉस्ट शीट बनाते टाइम हम कौन सा बेसिस यूज कर रहे हैं? Estimated basis. Estimated का मतलब है जो गुड्स हम बनाना चाहते हैं उसको बनाने में कितने पैसे हमारे खर्च होंगे या अभी हमें पता नहीं है, हम उसका अंदाज़ा लगा रहे हैं। अंदाज़ा कैसे लगाते हैं वो सारी चीज़ें आज की क्लास में मैं आपके साथ में शेयर करूंगा, ठीक है जी। तो उसका मतलब है यहाँ पर जो भी मैं cost निकालूंगा या सेल निकालूंगा या प्रॉफिट निकालूंगा वो कौन से बेसिस पे होगा? एस्टिमेटेड बेसिस पे होगा। अब जो हमारी cost होगी हम उस cost को दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। एक हमारी cost होगी डायरेक्ट और दूसरी हमारी cost होगी इनडायरेक्ट। तो पहला पॉइंट, कॉस्ट शीट कौन बनाएगा? Cost accountant. कौन से बेसिस पे बनाएंगे? एस्टिमेटेड बेसिस पे। कॉस्ट शीट बनाते टाइम cost अकाउंटेंट अपनी cost को कितने पार्ट में डिवाइड करेंगे? पहला पॉइंट है डायरेक्ट और दूसरा पॉइंट आपके पास है इनडायरेक्ट। हाँ जी, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट cost के बीच में क्या डिफरेंस है उसी को क्लियर करते हैं। यदि मुझे कोई एक यूनिट बनानी है और उसको बनाने में मेरा पैसा कितना खर्च हुआ, यदि वो मुझे आसानी से पता चल जाए तो उस cost को हम कहते हैं डायरेक्ट cost. समझो ये पेन मुझे बनाना है और मैं जानना चाहता हूँ कि इस पेन को बनाने में मेरा ब्लैक कलर का प्लास्टिक का खर्चा कितना है या वाइट प्लास्टिक का खर्चा कितना है, और यदि मुझे इस पेन को बनाने में आसानी से पता चल जाए वाइट प्लास्टिक की cost कितनी है, तो वो cost मेरी कौन सी होगी? डायरेक्ट। दूसरी तरफ आपके पास है इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट cost का मतलब है ऐसी कोई भी cost जो इनकर करने के बाद यदि मैं आपसे पूछूं एक यूनिट बनाने में कितने पैसे खर्च हुए तो आप आसानी से नहीं बता पाते। जैसे यदि मैं आपसे पूछूं कि इस पेन को बनाने में जो मशीन यूज़ की गई होगी उस मशीन का रेंट कितना लगा एक पेन को बनाने में, उस मशीन में इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा एक यूनिट बनाने में कितना हुआ, मतलब पावर cost कितनी लगी, सुपरवाइजर की सैलरी जो इस पेन को चेक करने में लगी वो कितनी लगी। मतलब cost को आसानी से पता नहीं लगा पाता, पता तो लगा लूँगा लेकिन पता लगाने में कुछ समय लगेगा। तो जब भी कोई खर्चा करो और खर्चा करने के बाद आपको ये ना पता चले कि वो खर्चा एक यूनिट बनाने में कितना हुआ, मतलब आपको समय लग जाए, टाइम लग जाए उसको निकालने में, ऐसे सभी cost को हम क्या कहते हैं? Indirect cost. तो डायरेक्ट cost में हम कह सकते हैं cost which is directly related to the production, cost which is not directly related to the production, easily identified for one unit, not easily identified for one unit. क्योंकि जो इनडायरेक्ट cost है वो इनकर किसके लिए की जाती है? Incurred for two or more units, मतलब कि ग्रुप के लिए इनकर की जाती है। जैसे मैं फैक्ट्री का जो रेंट पे कर रहा हूँ, वो फैक्ट्री का रेंट मैं किसी एक यूनिट को बनाने के लिए पे कर रहा हूँ या एक से ज़्यादा यूनिट को बनाने के लिए पे कर रहा हूँ? खुद बताइए। जो फैक्ट्री मैंने किराए पे ली है या जिस सुपरवाइज़र को मैंने फैक्ट्री में अपॉइंट किया है कि जो गुड्स मेरी फैक्ट्री में बन रहा है उसमें कोई कमी तो नहीं है, तो सुपरवाइजर की सैलरी किसी एक यूनिट को बनाने के लिए दी जा रही है या एक से ज़्यादा क्वांटिटी को बनाने के लिए दी जा रही है। फैक्ट्री का रेंट जो मैं पे कर रहा हूँ वो किसी एक यूनिट को बनाने के लिए दे रहा हूँ या एक से ज़्यादा क्वांटिटी बनाने के लिए दे रहा हूँ। मतलब कि जो भी खर्चे इनकर करते टाइम मैन्युफैक्चर के माइंड में क्लियर होते हैं कि सर ये सारे के सारे जो खर्चे हैं वो किसी एक यूनिट पे बर्डन नहीं डाल सकते, उनका बर्डन एक से ज़्यादा क्वांटिटी पे डालना पड़ेगा। तो कोई भी खर्चा करते टाइम यदि वो खर्चा ये सोच के इनकर किया जा रहा है कि उस खर्चे का बर्डन दो या दो से ज़्यादा क्वांटिटी पे डाला जाएगा, तो समझ लीजिए वो cost कॉस्टिंग की भाषा में, cost अकाउंटिंग में कौन सी cost बन जाती है, इनडायरेक्ट cost. लेकिन यदि कोई खर्चा करते टाइम मुझे पता चल रहा है कि ये खर्चा मैं एक यूनिट के लिए कर सकता हूँ, एक यूनिट की cost को मैं आसानी से पता लगा सकता हूँ, तो समझ लीजिए वो cost मेरी कौन सी है, डायरेक्ट cost. सपोज करते हैं कि मुझे बुक बनाकर आपको देनी है, जो बुक मैं आपको बना के दूंगा उस बुक में कुछ ना कुछ नंबर ऑफ पेजेस भी होंगे, सौ पेजेस, दो सौ, ढाई सौ, पाँच सौ, कुछ भी। सपोज करते हैं जो बुक मैं आपको प्रोवाइड करूंगा उसमें पाँच सौ पेजेस हैं और एक पेज मान लीजिए पचास पैसे का है, तो पाँच सौ पेजेस की जो बुक मैं आपको प्रोवाइड करूंगा यदि उसका एक पेज की कीमत मेरे लिए पचास पैसे है, तो मैं कहूंगा जो बुक मैं आपको प्रोवाइड करूंगा उसमें मेरा ढाई सौ रुपये का पेपर का खर्चा आएगा। तो पेपर cost मेरी कितनी हो गई, ढाई सौ रुपये। इसका मतलब क्या हुआ, जो भी स्टूडेंट मेरी क्लासेस को ज्वाइन करता है यदि मैं उस स्टूडेंट को बुक प्रोवाइड करता हूं तो बताइए बुक प्रोवाइड करने पर पेपर का खर्चा मेरा कितना आएगा, एक बुक पे ढाई सौ। दो बच्चे आ गए तो दूसरे बच्चे पे भी ढाई सौ, क्योंकि उसको सेम बुक देनी है, सेम कोर्स कर रहा है। तीसरा स्टूडेंट आ गया उसको भी यही बुक दूंगा। इसका मतलब हर बच्चे के लिए मैं आसानी से कैलकुलेट कर सकता हूं कि मेरी पेपर cost कितनी है। तो जो खर्चा एक यूनिट बनाने में कितना लगा यदि उसकी cost मैं आसानी से कैलकुलेट कर सकता हूं, मतलब हर बुक में पेपर का खर्चा मेरा कितना लगेगा वो आसानी से पता लगाया जा सकता है, number of pages into paper per cost, मतलब पेपर की cost एक यूनिट कितनी है। तो ढाई सौ रुपये मेरी टोटल cost आ गई एक बुक में पेपर की। लेकिन यदि मैं आपसे पूछूं कि जो बुक मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, जो बुक मैं आपको प्रोवाइड करूंगा उस बुक में जो पेपर आपके यूज हो रहे हैं वो ब्लैंक पेपर होंगे या उस पर कुछ ना कुछ छपा हुआ होगा, कुछ ना कुछ प्रिंट होगा? ऑब्वियस है कुछ ना कुछ प्रिंट होगा। क्या हर पेज पे सेम चीजें लिखी होगी मैंने या हर पेपर पे मैंने कुछ डिफरेंट लिखा होगा आपके लिए? ऑब्वियस है हर पेज पे सेम चीज तो मैं लिखूंगा नहीं, पढ़ पढ़ के आप एक ही चीज बोर हो जाओगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, हर चैप्टर में कुछ ना कुछ नए पॉइंट्स होंगे और नए पॉइंट्स के लिए मुझे हर पेज पे कुछ ना कुछ डिफरेंट क्वेश्चन देने होंगे, डिफरेंट थ्योरी होगी, डिफरेंट कॉन्सेप्ट होंगे, डिफरेंट एग्जाम्पल होंगे, डिफरेंट आपके फॉर्मेट्स होंगे। इसका मतलब क्या हुआ, जो पेज नंबर वन है, for example page number one है, पेज नंबर टू है, पेज नंबर थ्री है, क्या इस पर सेम मटेरियल मतलब सबको सेम लिखा होगा या सब पे डिफरेंट लिखा होगा? ऑब्वियस है पेज नंबर वन पे कुछ और लिखा होगा, पेज नंबर टू पे कुछ और लिखा होगा, पेज नंबर थ्री पे कुछ और लिखा होगा। तो क्या सभी पर इंक का खर्चा मेरा सेम होगा? आप ही बताइए, क्या हर पेज पे इंक जो यूज़ की गई है प्रिंटिंग के लिए क्या वो सेम होगी? ऑब्वियस है डिफरेंट होगी। तो इंक का जो खर्चा मैंने इनकर किया है वो हर पेज पे अलग अलग है। अब मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जो मेरी बुक है वो पाँच सौ पेज की है मान लीजिए, या चार सौ पेज की है या साढ़े चार सौ पेज की है। एग्जाम्पल ले लिया कि हमने पाँच सौ पेजेस की एक बुक बनाई आपके लिए, और उस पाँच सौ पेजेस की बुक पे पाँच सौ पेजेस पे हर बार कुछ ना कुछ डिफरेंट मेंशन है, डिफरेंट लिखा हुआ है। तो क्या आपको लगता है कि हर पेज पर इंक का जो मेरा खर्चा आया होगा वो सेम आया होगा? बताओ भी जल्दी से। हाँ जी, पेपर की cost हर बुक में सेम है क्योंकि हर बुक में पाँच सौ पेजेस हैं। एक पेज मुझे मार्केट से पचास पैसे का मिला, मतलब मैं बुक नंबर वन की भी पेपर की cost ढाई सौ लगाऊंगा, बुक नंबर टू भी ढाई सौ, बुक नंबर थ्री भी ढाई सौ, बुक नंबर फोर भी ढाई सौ, क्योंकि हर बुक सेम पेजेस से बन रही है, पाँच सौ पेजेस से, और हर बार मेरा खर्चा पचास पैसे के हिसाब से आ रहा है। तो मैं कह सकता हूँ पेपर cost तो मेरी कौन सी cost होगी? डायरेक्ट। लेकिन जो इंक का खर्चा हर पेज पे अलग अलग होगा वो मेरे लिए होगा इनडायरेक्ट। क्यों होगा? क्योंकि ये खर्चा जब मैं कर रहा हूँ, बुक तैयार कर रहा हूँ, और मैं आपसे पूछ रहा हूँ एक बुक बनाने में मेरा इंक का खर्चा कितना है, तो आप कहोगे सर इस पेज पर ये जो पेज नंबर वन है इसकी cost अलग है, पेज नंबर टू पे इंक की cost अलग है, पेज नंबर थ्री पे इंक की cost अलग है। कहने का मतलब क्या हुआ, सारे के सारे खर्चे मुझे हर पेज के अलग अलग निकालने पड़ेंगे। टाइम कंज्यूमिंग है। टाइम कंज्यूमिंग का मतलब समझ में आ गया। यहाँ पेपर की cost निकालने में मुझे दिक्कत ही नहीं आई, फटाफट से मैंने अपना आंसर निकाल दिया। लेकिन जब मैं पेपर पे इंक का खर्चा निकालने लगा तो मेरे होश उड़ गए। मैंने देखा यार हर पेज पे इंक का खर्चा मेरा डिफरेंट है और मुझे पाँच सौ पेजेस के इंक की cost पता लगानी है, तो टाइम कंज्यूमिंग है। तो इसका मतलब है जब मैं इंक का खर्चा कर रहा था, मतलब जिस मशीन में मैंने इंक डाल रखी है उस मशीन से जिससे मैं प्रिंट आउट निकाल रहा हूँ उसमें पिंक जो इंक है उसका खर्चा इस पेज पे कम है, इस पे थोड़ा सा ज़्यादा है, इस पे और ज़्यादा है। जितना ज़्यादा लिखा होगा उतना ज़्यादा इंक कंज्यूम होगी। तो इस पर कम लिखा, इस पर थोड़ा ज़्यादा लिखा और इस पर बहुत ज़्यादा लिखा। तो पहला पॉइंट है कि मुझे हर पेज पर इंक का खर्चा कितना वो निकालना पड़ेगा, और निकालने के बाद मुझे पाँच सौ पेजेस की cost को कैलकुलेट करना पड़ेगा कि पाँच सौ पेजेस में इंक का खर्चा कितना है। तो ऐसी cost को हम कौन सी cost कहते हैं? इनडायरेक्ट। जो आसानी से एक यूनिट बनाने में कितनी लगी नहीं पता लगता, पता तो लगता है, आसानी से नहीं लगता, ईजिली नहीं है, मेहनत करना पड़ेगा, टाइम लगता है। तो वो cost जो डायरेक्टली रिलेटेड है प्रोडक्शन से वो डायरेक्ट cost है। जो आसानी से एक यूनिट बनाने के लिए कितनी लगी वो आपकी डायरेक्ट cost है। एग्जाम्पल क्या क्या ले सकते हैं? डायरेक्ट cost का दूसरा नाम क्या है वो भी बताना है आपको। तो डायरेक्ट cost को हम कह सकते हैं prime cost, alternative name prime cost. और इनडायरेक्ट cost का ऑल्टरनेटिव जो नाम हमारे है वो आपके पास है Overhead cost. आप कहोगे सर इतना जोर आप क्यों लगा रहे हो उस cost को समझाने में? बेटा कॉस्ट शीट आप तभी ढंग से बना पाओगे जब आपको ये पता चल जाए कि आपकी कौन सी cost डायरेक्ट और कौन सी cost इनडायरेक्ट है। क्योंकि cost अकाउंटेंट जब भी कॉस्ट शीट बनाएंगे एस्टिमेटेड बेसिस पे, उनको क्या इंस्ट्रक्शन दी गई है कि आप कॉस्ट शीट बनाते टाइम जो फॉर्मेट यूज़ करोगे उस फॉर्मेट में आपकी cost दो पार्ट में डिवाइड होते हुए दिखनी चाहिए, एक डायरेक्ट और दूसरी कौन सी इनडायरेक्ट। तो कॉस्ट शीट वही स्टूडेंट सही तरीके से बना सकता है जिसको ये पता चल जाए कि कौन सी cost डायरेक्ट और कौन सी cost इनडायरेक्ट है। नेक्स्ट पॉइंट, एग्जाम्पल क्या क्या ले सकते हैं हम इसके? एग्जाम्पल में हमारे पास में है पहला डायरेक्ट मटेरियल, सेकंड आपके पास है डायरेक्ट वेजेस, आपके पास है डायरेक्ट एक्सपेंसेस। हाँ जी, एग्जाम्पल में indirect material, indirect wages, indirect expenses. अब आप सोचेंगे sir direct material indirect material में क्या डिफरेंस है, कुछ एग्जाम्पल देके बताइए मुझे। तो मैंने कहा ठीक है जी, कुछ एग्जाम्पल भी दे देते हैं आपको। तो डायरेक्ट मटेरियल का एग्जाम्पल हम दे सकते हैं, जैसे मान लीजिए हमें एक फर्नीचर बनाना है। क्या बनाना है? फर्नीचर। सपोज करते हैं मान लीजिए हमें टेबल बनानी है। जो टेबल मुझे बनानी है, इस टेबल को बनाने में मुझे काफ़ी सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी? सबसे पहले तो मुझे ज़रूरत पड़ेगी टिम्बर की, फिर मुझे रिक्वायरमेंट होगी उस वर्कर की जो टिम्बर से ये टेबल मेरे लिए बना के देंगे। टेबल मेरे लिए है प्रोडक्ट और टिम्बर मेरे लिए है मटेरियल। तो ऐसे में सबसे पहले मैं बात करूंगा टिम्बर की, फिर मुझे ज़रूरत पड़ेगी वर्कर की, वर्कर का नाम है कारपेंटर। हाँ जी, टेबल सही बनी नहीं बनी, मुझे ज़रूरत पड़ेगी किसकी? सुपरवाइज़र की। टेबल को मजबूत बनाना है तो मुझे रिक्वायरमेंट होगी फेविकॉल की, प्लस नेल्स कील पेच की।
टेबल का साइज क्या होगा, डिज़ाइन क्या होगा, उसकी लुक कैसे होगी, डिज़ाइन का भी खर्चा करना पड़ेगा मुझे। इस टेबल को बनाने के लिए मुझे कोई ना कोई स्पेस भी चाहिए, कोई ना कोई जगह चाहिए जहाँ पे मैं इस टेबल को बनाऊंगा। फैक्ट्री की भी रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है जी। कुछ ना कुछ मैं टूल्स का भी यूज़ करूंगा, ठीक है ना। टूल्स में मान लीजिए सपोज करते हैं हमारे पास में हथौड़ी है, हैमर, ठीक है जी। हमारे पास में सपोज करते हैं ये हमारी टूल्स हो गए। कुछ ना कुछ तरीके के हमारे को टूल्स चाहिए हो गए जिनका यूज़ करके कारपेंटर क्या तैयार करेंगे, एक टेबल। और ऐसे में इन पे क्या लगेगा, डेप्रीशिएशन। तो मेरा क्वेश्चन आपसे है कि जो टेबल मुझे बनाकर कस्टमर को बेचनी है, उस टेबल को बनाने में मेरा खर्चा किस किस का होगा? टिम्बर का होगा, कारपेंटर का होगा, डिज़ाइन का खर्चा होगा, सुपरवाइज़र को सैलरी देनी होगी, फेविकॉल, नेल्स, फैक्ट्री का रेंट होगा, ठीक है जी, टूल्स का डेप्रीशिएशन लगेगा। मतलब ये सारे खर्चे मैंने कुछ एग्जाम्पल की फॉर्म में आपको दिए हैं एक टेबल को बनाने में जो मैन्युफैक्चर के द्वारा इनकर किया जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है कि मेरी कौन सी cost डायरेक्ट है और कौन सी cost मेरी इनडायरेक्ट है। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताइए कि मैं जब एक टेबल को बनाने की कोशिश करूँगा तो कौन सा खर्चा मैं आसानी से एक यूनिट के लिए कितना लगेगा वो पता लगा सकता हूँ। तो मैंने क्या किया, कारपेंटर से पूछा कि भाई आप इस टेबल को बनाने के लिए मुझसे कितने पैसे लोगे। उसने कहा यदि आप मुझसे ये टेबल बनवाते हो तो मैं आपसे पर टेबल पर टेबल लेबर के पाँच सौ रुपये चार्ज करूँगा। इसका मतलब इस टेबल को बनवाने में मतलब कि एक टेबल एक यूनिट के बराबर हो गया, वन टेबल मतलब वन यूनिट, मुझे कितने पैसे देने होंगे, पाँच सौ रुपये। फिर मैंने कारपेंटर से पूछा कि इस टेबल को बनाने में आपको टिम्बर के कितने पीसेस चाहिए। उन्होंने कहा जी टिम्बर के मुझे पाँच पीसेस चाहिए और एक पीस मार्केट से आपको दो सौ रुपये का मिल जाएगा। इसका मतलब कि मुझे टिम्बर कितने रुपए का खरीद के ला के देना पड़ेगा, हज़ार रुपये का ला के देना पड़ेगा। तो हज़ार रुपये का मेरा टिम्बर किसके लिए लगा, एक टेबल बनाने के लिए, मतलब एक यूनिट के लिए। फिर मैंने उससे पूछा कि जो टेबल मुझे बनानी है, मैं चाहता हूँ कि वो टेबल ऐसी बने कि जो भी लोग मेरे घर पे आए उस टेबल को देखें तो कहेंगे वाह क्या टेबल है, ऐसी टेबल मैंने आज तक नहीं देखी। इसका मतलब है जो भी लोग इस तरीके के व्यूज़ आपको देंगे टेबल देख के, वो तभी देंगे जब मैंने इस टेबल में कुछ खास काम किया हो, मतलब उसके डिज़ाइन पे फोकस किया हो। तो इस टेबल को बनाने में मान लीजिए मैंने काफ़ी रिसर्च की, ऐसे लोगों से मैंने संपर्क किया जो मुझे अच्छे अच्छे डिज़ाइन बता रहे थे कि भाई आप इस टिम्बर को इस कारपेंटर को दो और साथ में ये डिज़ाइन भी दो ताकि वो टेबल इस तरीके की बने कि बनने के बाद काफ़ी सुंदर लगे। मान लीजिए इस टेबल का जो डिज़ाइन है उसे बनाने में मुझे दो सौ रुपये खर्च करने पड़े।
अब मैं सारी टेबल एक जैसी थोड़ी बनाऊंगा, थोड़ा बहुत डिज़ाइन चेंज होता रहेगा। बट नॉर्मली हम क्या करते हैं, एक डिज़ाइन एक बार यूज़ करते हैं। जैसे आप मान लीजिए मैरिज में जाते हैं और स्कूल में जाते हैं, स्कूल के केस में सभी की यूनिफॉर्म क्या होती है, सेम होती है। लेकिन मैरिज के केस में जब आप शादी के में जाते हैं और मान लीजिए आप ही की शादी है, आप ही दूल्हे हैं, तो क्या आप एक नॉर्मल सूट पहन के अपनी शादी में जाना चाहेंगे या कोई ऐसा सूट पहन के जाएंगे जो आपको लगे कि यार लोग देखें तो दूर से उनको पता चल जाए दूल्हा आ रहा है, बाराती नहीं आ रहे। बाराती और दूल्हे में क्या फ़र्क है? बारातियों का जो सूट होता है वो नॉर्मल होता है, सबका एक जैसा होता है। लेकिन जो दूल्हा होता है उसका जो सूट होता है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है। आम जनता को लगता है यार यही बाराती और यही दूल्हा, ये दूल्हा है ये बाराती है, वो खुद ही डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो जैसे ही पता चल जाता है कि यार ये दूल्हा, इसका मतलब है उसकी ड्रेस में कुछ ऐसी चीज़ें लगी हुई हैं जो आम लोगों की ड्रेस में नहीं होती। मतलब कि वो खर्चा आपने किसके लिए किया, डिज़ाइन के लिए किया। क्या वो सूट सभी लोग पहनेंगे एक जैसा? नहीं। अब कारपेंटर से मैंने पूछा कि आपका जो डेप्रिसिएशन लगेगा हैमर का या टूल्स का या जो मशीन वो यूज़ कर रहे हैं, जो भी मशीन यूज़ कर रहे हैं इस टेबल को बनाने में, वो खर्चा एक टेबल पे कितना है, तो वो आपको जल्दी से नहीं बता पाएंगे। मैंने कहा जी एक टेबल बनाने में फेविकॉल कील पेज कितने रुपए की खरीद के लाऊं? वो कहेगा भाई साहब आधा किलोग्राम फेविकॉल ले आओ और सौ ग्राम कील पेज ले आओ। मैंने कहा जी क्या सारी इसमें लग जाएगी? वो कहता नहीं, थोड़ा लगेगा थोड़ा बचेगा। मैंने कहा उतना बताओ जितना चाहिए। वो कहता मैं नहीं बता सकता। इसका मतलब जो फेविकॉल जो कील पेज मैं लेके आऊँगा वो किसी एक टेबल को बनाने के लिए नहीं होगा, वो कम से कम दो तीन चार के लिए होगा। मतलब कि वो खर्चा दो या दो से ज़्यादा के लिए किया जाएगा। तो जब कोई खर्चा दो या दो से ज़्यादा के लिए किया जाता है वो आपकी इनडायरेक्ट cost है। हाँ जी, टूल का खर्चा किसी एक टेबल को बनाने के लिए नहीं खरीदा जाएगा, जितनी भी टेबल आपकी बनेगी उन सभी टेबल को बनाने में टूल का यूज़ होगा। इसका मतलब ये खर्चा एक से ज़्यादा टेबल के लिए, ये खर्चा एक से ज़्यादा टेबल के लिए, आपका जो फैक्ट्री का रेंट है ये खर्चा एक से ज़्यादा के लिए। इसका मतलब जो भी खर्चे एक से ज़्यादा के लिए वो सारे के सारे खर्चे किसके लिए आ गए, वो सारे खर्चे किस में शामिल हो गए आपके इनडायरेक्ट cost में। तो हम ये कह सकते हैं कि डायरेक्ट मटेरियल में हमारा जो एग्जाम्पल है वो है टिम्बर, डायरेक्ट वेजेस में हम लिख सकते हैं कारपेंटर, डायरेक्ट एक्सपेंसेस में हम कह सकते हैं डिजाइन, इनडायरेक्ट मटेरियल में हम कह सकते हैं फेविकॉल, इनडायरेक्ट वेजेस में सुपरवाइजर की सैलरी, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में हम कह सकते हैं डेप्रिसिएशन, फैक्ट्री रेंट एक्सेट्रा। तो सबसे पहले ये सारी चीज़ें आप नोट कर लीजिए, क्योंकि अब मैं आपको cost sheet का फॉर्मेट समझाने वाला हूँ, जो cost अकाउंटेंट आपको बताएंगे।
कि एक मैन्युफैक्चरर को अपनी cost, अपना रेवेन्यू, अपना प्रॉफिट उसे कैसे निकालना है यदि वो एस्टिमेटेड क्वांटिटी आपको बताते हैं। तो यदि वो आपसे कहते हैं जी मैं दस हज़ार यूनिट मार्केट में बेचना चाहता हूँ, तो बताइए दस हज़ार यूनिट बनाने में मेरी लागत कितनी आएगी, दस हज़ार यूनिट की मेरी सेलिंग प्राइस क्या होगी, दस हज़ार यूनिट पे मुझे प्रॉफिट कितना होगा। ये सारी जानकारी यदि मैं अपने मैन्युफैक्चरर को एस्टिमेटेड बेसिस पे देना चाहता हूँ तो उसके लिए मुझे वो फॉर्मेट यूज़ करना पड़ेगा जो फॉर्मेट मुझे किसने बताया, cost अकाउंटेंट। अच्छा, cost अकाउंटेंट को किसने बताया होगा? तो cost अकाउंटेंट किसी ना किसी रूल को फॉलो करते होंगे, ठीक है जी। और वो रूल हमें कौन बताएगा? Institute of I C M A I, ठीक है जी। लेकिन हाँ जी, आई सी एम ए आई का मतलब क्या है? Institute of cost and management accountant of India. क्योंकि यहाँ पे cost अकाउंटेंट को जो डिग्री दी गई है, जो मेंबरशिप दी गई है, वो मेंबरशिप किसके बेस पे दी गई है? Institute of cost and management accountant of India. जिस तरीके से चार्टर्ड अकाउंटेंट को जो मेंबरशिप मिलती है वो मिलती है I C A I, Institute of chartered accountant of India. तो जिस बंदे को जहाँ से मेंबरशिप मिली है, जहाँ से सर्टिफिकेट मिला है, जहाँ से डिग्री मिली है, उन्हें उसी इंस्टीट्यूट के क्या मानने पड़ते हैं? नियम मानने पड़ते हैं, रूल्स मानने पड़ते हैं। चलिए भाई, आज पहले आप इसे नोट कर लीजिए और इसमें यदि आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। हाँ जी, सारी चीज़ें नोट करने के बाद अब चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं।
देखिए भैया, हाँ जी, सबसे पहले हमें लिखना है क्वेश्चन में, मतलब फॉर्मेट जब हम स्टार्ट करेंगे किसी क्वेश्चन में cost शीट बनाते टाइम, तो फॉर्मेट का पहला पॉइंट क्या होगा आपका, डायरेक्ट मटेरियल cost. सेकंड आपके पास है डायरेक्ट लेबर cost. थर्ड आपके पास है डायरेक्ट एक्सपेंसेस। हाँ जी, हमारे पास आएगा सबसे पहले प्राइम cost. प्राइम cost का मतलब क्या है? किसी भी गुड्स को प्रोड्यूस करके मार्केट में बेचने के लिए जो भी खर्चा मैन्युफैक्चर के माइंड में सबसे पहले आता है कि ये खर्चा बिना करे हम काम को शुरू नहीं कर सकते, बिना मटेरियल के, बिना वर्कर के, बिना डिज़ाइन के हम उस काम को शुरू कर ही नहीं सकते। ऐसी cost को हम कहते हैं प्राइम cost. नेक्स्ट आपके पास है फैक्ट्री एक्सपेंसेस। अच्छा, एक्सपेंसेस की जगह हम यहाँ पे ओवरहेड भी लिख सकते हैं, एक्सपेंसेस भी लिख सकते हैं और आप इसे यहाँ पे ओवरहेड भी लिख सकते हैं। Plus opening stock of work in progress, work in progress short में लिख दिया मैंने W I P, less closing stock of work in progress. तो मेरे पास जो cost आएगी उस cost का नाम होगा फैक्ट्री cost. ऑल्टरनेटिव आप नाम लिख सकते हैं Works cost. किसी क्वेश्चन में फैक्ट्री cost लिखा होता है, किसी क्वेश्चन में लिखा होता है वर्क cost, कि भाई फैक्ट्री cost बताइए या वर्क cost बताइए, दोनों का मतलब एक ही है कि जितना खर्चा अभी मैं फैक्ट्री के अंदर कर चुका हूँ, जितना खर्चा मैं फैक्ट्री के अंदर कर चुका हूँ अब तक, वो टोटल cost कितनी है, उस cost को हम कहते हैं फैक्ट्री cost. मतलब कि आप इसे ऐसे कह सकते हैं, सपोज करते हैं मेरी फैक्ट्री है, ठीक है ना, इस फैक्ट्री के अंदर मेरे पास एक मशीन भी है जिससे मुझे गुड्स प्रोड्यूस करना है। मैंने एक वर्कर को बुला लिया, ठीक है जी, जो मेरी मशीन को ऑपरेट कर रहे हैं, और यहाँ से मेरा गुड्स मान लीजिए बन के तैयार होता है। तो ये मेरे पास है आउटपुट और इसमें मुझे डालना है इनपुट, मतलब कि मटेरियल डालना है। वर्कर भी मेरे लिए इनपुट है, मटेरियल भी मेरे लिए इनपुट है, वो सारी चीज़ें मेरे लिए इनपुट है जिनका इस्तेमाल करके मैं आउटपुट बनाता हूँ। तो मशीन भी मेरे लिए इनपुट है, वर्कर भी मेरे लिए इनपुट है, फैक्ट्री भी मेरे लिए इनपुट है। मतलब जिन भी चीज़ों का इस्तेमाल करके, यूज़ करके हम किसी प्रोडक्ट को अंजाम देते हैं, प्रोडक्ट बनाते हैं, उन सभी चीज़ों को हम कहते हैं इनपुट। तो कहने का मतलब क्या है, इस फैक्ट्री के अंदर मेरा पहला खर्चा किसके नाम से हुआ? पहला खर्चा हुआ मेरा मटेरियल के नाम से, ये मेरा मटेरियल है, मटेरियल cost. फिर इस वर्कर को मैं वेजेस पे करूंगा, ठीक है जी। जो प्रोडक्ट मेरा बनेगा उस प्रोडक्ट का डिज़ाइन क्या होगा, डिज़ाइन का खर्चा होगा, तो उस मुझे मशीन के अंदर कोई ना कोई प्रोग्रामिंग करनी पड़ेगी, उस प्रोग्रामिंग करने में जो समय लगेगा, जो पैसा लगेगा, वो मेरा खर्चा होगा। मशीन का यदि मैंने मशीन खरीद रखी है तो उसका डेप्रिसिएशन लगेगा, ठीक है जी। मशीन को चलाने में यदि मैंने कोई पावर सप्लाई दे रखी है, मशीन को चलाने के लिए पावर कनेक्शन दे रखा है, तो पावर cost भी लगेगी, फैक्ट्री का रेंट भी लगेगा, सुपरवाइजर यदि अपॉइंट कर रखा है जो चेक कर रहा है गुड्स कैसे बना, क्वालिटी वाला बना नहीं बना, तो सुपरवाइजर की सैलरी भी होगी। मतलब इस गुड्स को बनाने में इस फैक्ट्री के अंदर जितने भी खर्चे हुए वो सारे के सारे खर्चे कितने हैं, यदि वो cost मैं जानना चाहता हूँ तो उस cost को हम कहते हैं फैक्ट्री cost. तो फैक्ट्री cost का मतलब क्या हुआ? फैक्ट्री cost का मतलब है ऐसी cost जो फैक्ट्री के अंदर इस आउटपुट को बनाने के लिए इनकर की जा रही है, चाहे उसमें मटेरियल cost हो, चाहे उसमें वेजेस cost हो, चाहे उसमें डायरेक्ट एक्सपेंसेस हो, चाहे उसमें फैक्ट्री के जो भी खर्चे हैं। अब फैक्ट्री का जैसे रेंट हो गया, मशीन का डेप्रिसिएशन हो गया, सुपरवाइजर की सैलरी हो गई, इस मशीन का इंश्योरेंस हो गया, इस मशीन को चलाने की पावर cost हो गई, वो सारे के सारे खर्चे किसमें शामिल हो गए? फैक्ट्री ओवरहेड में। किसमें शामिल हो गए बेटा? फैक्ट्री ओवरहेड में। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे हमने लिखा office and administrative expenses, office and administrative expenses भी बोल सकते हैं और आप इसे कह सकते हैं ओवरहेड। हाँ जी, इसमें आप लिखेंगे एक छोटा सा point, office and administrative expenses. जब आप यहाँ लिखेंगे तो आप लिखेंगे रिलेटेड टू प्रोडक्शन। पहले फॉर्मेट में सारी चीज़ें लिख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है quality control cost, primary packing material. हाँ जी, प्राइमरी पैकिंग मटेरियल कह दो या प्राइमरी पैकिंग चार्जेस कह दो, ज़्यादा अच्छा वर्ड रहेगा, चार्जेस लिख देते हैं। रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर, तो शॉर्ट में लिख देते हैं आर एंड डी एक्सपेंसेस। फिर लिखा रिलेटेड टू प्रोडक्शन। हाँ जी, रिलेटेड टू प्रोडक्शन। ये सारी चीज़ों को बेटा अभी मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा, चिंता ना करें। तो अब जो मेरे पास में cost निकल के आएगी उस cost का नाम है cost ऑफ प्रोडक्शन। हाँ जी, उस cost ऑफ प्रोडक्शन में अभी हमें एडजस्टमेंट करनी है opening stock of finish goods की। फिनिश गुड्स को शॉर्ट में मैंने लिखा एफ जी। फिनिश गुड्स का मतलब है हंड्रेड परसेंट कंप्लीट गुड्स और डब्ल्यू I P का मतलब होता है पार्टली कंप्लीटेड गुड्स। हमें स्टॉक की एडजस्टमेंट क्यों करनी होती है? क्योंकि हम कस्टमर को वही सामान बेचेंगे जो सामान हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया होगा। तो जितना सामान हमने कस्टमर को बेचा है उसकी cost कितनी है वो हमें निकालनी है, ताकि हम उसे सेल वैल्यू से कंपेयर कर सकें। क्योंकि sale value quantity sold into selling price per unit करके निकलता है। यदि sale value quantity sold into selling price per unit करके निकलता है तो क्वांटिटी सोल्ड की सेल वैल्यू को क्वांटिटी सोल्ड की cost से कंपेयर करना पड़ेगा। और यदि मुझे प्रॉफिट निकालना है तो प्रॉफिट निकालते टाइम भैया एक बात आपको बिल्कुल ध्यान से समझना है कि प्रॉफिट निकालने के लिए हमारा फॉर्मूला होगा quantity sold into profit per unit. अब प्रॉफिट पर यूनिट कैसे निकालेंगे? छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, उन पॉइंट्स को आपको समझना है। Selling price per unit minus total cost per unit. यदि मैं इस फॉर्मूले को ब्रेक कर दूं तो quantity sold into selling price per unit आ जाएगा और quantity sold into total cost per unit आ जाएगा। इसे हम नाम देंगे सेल्स वैल्यू और इसको नाम हम दे देंगे cost ऑफ सेल्स।
दोनों में क्या डिफरेंस है? सेल वैल्यू बताता है कि जो क्वांटिटी मैंने कस्टमर को बेची है उसकी सेल वैल्यू मुझे कस्टमर से कितनी लेनी है, तो क्वांटिटी सोल्ड को उस प्राइस से मल्टीप्लाई कर दिया जो प्राइस मुझे कस्टमर से लेना है। लेकिन बात कर रहे हैं cost ऑफ सेल की। cost ऑफ सेल का मतलब जो सामान हमने कस्टमर को बेचा उस सामान को बेचने में कुछ ना कुछ पहले हमारे पैसे लगे होंगे, बेचेंगे तो बाद में, सेलिंग प्राइस तो बाद में मिलेगी, पहले तो जेब से पैसा लगेगा। तो जो पैसा, जो क्वांटिटी मैंने कस्टमर को बेची है उसे बनाने में कितना खर्चा हुआ वो मुझे जब तक नहीं पता चलेगा मैं अपना प्रॉफिट नहीं निकाल सकता। तो कहने का मतलब क्या है, जो क्वांटिटी मैं कस्टमर को बेच रहा हूँ उस क्वांटिटी की cost मैं जानना चाहता हूँ, जिसे मैं कहता हूँ cost ऑफ सेल। तो cost ऑफ सेल निकालने के लिए ये मेरा पूरा फॉर्मेट है जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो अब मेरे पास आ जाएगा क्वेश्चन में cost ऑफ गुड्स सोल्ड, मेरे पास आ जाएगा cost ऑफ गुड्स सोल्ड। हाँ जी, इस cost ऑफ गुड्स सोल्ड में दो तीन चीज़ों की और एडजस्टमेंट करनी है। किन किन चीज़ों की एडजस्टमेंट करनी है वो देख लेते हैं। Selling and distribution overhead, selling and distribution overhead, general office and administrative overhead. हाँ जी, यहाँ पे मुझे लिखना है सेकेंडरी पैकिंग चार्जेस। हाँ जी, और लिखना मुझे are and D expenses. हाँ जी, not related to production. हाँ जी, ध्यान दीजिए, ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस मैंने ऊपर भी लिखा है, ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस मैंने नीचे भी लिखा है, Primary packing charges, packing charges मैंने ऊपर भी लिखा है, पैकिंग चार्जेस मैंने नीचे भी लिखा है, are and D expenses मैंने ऊपर भी लिखे हैं, are and D expenses मैंने नीचे भी लिखे हैं। आप कह रहे हो कि सर एक खर्चा बार बार क्यों लिख रहे हो? बेटा मैं एक खर्चा एक ही बार लिख रहा हूँ, बार बार नहीं लिख रहा। हाँ, खर्चे यदि are and D के नाम से दो बार लिखे हैं तो बेटा मुझे उसे दो बार लिखना पड़ेगा। यदि एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा मुझे क्वेश्चन में दो बार दिया है तो मैं दो बार लिखूंगा। पैकिंग एक्सपेंसेस यदि मुझे प्राइमरी के नाम से अलग दे रखे हैं, सेकेंडरी के नाम से अलग दे रखे हैं, तो मैं उनको अलग अलग लिखूंगा। अब आप कहोगे कि सर आपने उन्हें अलग अलग क्यों लिखा, एक साथ क्यों नहीं लिखा? पैकिंग चार्जेस दोनों इकट्ठे लिख दो, एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा दोनों इकट्ठा कर दो, are and D expenses दोनों इकट्ठे कर दो, तो इससे हमारा काम आसान हो जाएगा। मैंने कहा काम को आसान या मुश्किल की बात नहीं है, हमें अपना फॉर्मेट वो यूज़ करना है जिससे हमारी गुड्स की cost निकालते टाइम कोई गलती ना हो। तो आपको क्या ध्यान रखना है कि जब मैं अपने गुड्स की cost निकाल रहा हूँ तो उस cost को निकालते टाइम मैंने देखा कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस है वो दो बार है, मेरे पास में are and D expenses दो बार है, मेरे पास में पैकिंग चार्जेस दो बार है। सबसे पहले मुझे समझना पड़ेगा कि कौन से खर्चे मुझे cost ऑफ प्रोडक्शन निकालने से पहले पहले लिखने और कौन से खर्चे मुझे cost ऑफ प्रोडक्शन निकालने के बाद लिखने।
तो यहां पर आपने एक पॉइंट लिखा हुआ देखा, क्या लिखा हुआ देखा? ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस या overhead related to production process. मतलब ये वो ओवरहेड का खर्चा है एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट का, जो खर्चा इनकर तो एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट के लिए किया जा रहा है, लेकिन वो खर्चा किसके लिए कर रहे हैं? प्रोडक्शन प्रोसेस के लिए। अब आप कहोगे सर इसका क्या मतलब है, सारी चीज़ें बेटा आपको डिटेल में समझाएंगे। सबसे पहले तो आप ये समझो कि जो प्रॉफिट मुझे निकालना है उस प्रॉफिट को निकालने का एक आसान फॉर्मूला आपके सामने लिखा हुआ है। इस फॉर्मूले का मैंने थोड़ा सा ब्रेकअप किया, फिर बाद में मैंने समझा कि जो प्रॉफिट मैं मैन्युफैक्चरर को या कंपनी को निकाल के देना चाहता हूँ कॉस्ट शीट के थ्रू, उसके लिए मुझे दो चीज़ों की ज़रूरत है। एक वो क्वांटिटी जो मैंने बेची है उसकी सेल वैल्यू कितनी है, और जो क्वांटिटी मैंने कस्टमर को बेची है उसकी cost कितनी है। तो जो क्वांटिटी कस्टमर को बेची जाएगी उसकी सेल वैल्यू को हमने नाम दिया सेल्स वैल्यू, और जो क्वांटिटी मैंने कस्टमर को बेची है उसकी टोटल cost कितनी है उसको हम कहते हैं cost ऑफ सेल। इसका ना प्रॉफिट निकालते टाइम जो फॉर्मेट मुझे यूज़ करना है वो फॉर्मेट क्या होगा मेरे लिए, फॉर्मेट क्या होगा मेरे लिए? Sales minus cost of sale. तो यहाँ से यहाँ तक जो भी मैं कैलकुलेशन आपको करके दिखा रहा हूँ वो कैलकुलेशन मुझे क्या निकाल के देगा, क्या निकाल के देगा? Cost of sales. हाँ जी, cost ऑफ सेल्स को आप कह सकते हैं टोटल cost. अब इस टोटल cost में यदि जितना प्रॉफिट मुझे चाहिए वो प्रॉफिट मैं ऐड कर दूं तो देखिए मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास तो सेल वैल्यू आ जाएगी। और इसी सेल वैल्यू को हम जानना चाहते हैं ताकि हम अपने कस्टमर को सेलिंग प्राइस बता सकें। अब ध्यान रखना, इस कॉस्ट शीट के फॉर्मेट को बनाने के बाद जैसे जैसे वैल्यू मैं लिखूंगा मुझे सबसे पहले टोटल cost पता चल जाएगी। जितना प्रॉफिट मैं चाहता हूँ उतना प्रॉफिट मैं ऐड कर दूंगा तो मुझे पता चल जाएगा कि मुझे कस्टमर से टोटल सेल वैल्यू कितनी लेनी है। और यदि मुझे एक यूनिट की सेलिंग प्राइस बतानी है तो टोटल सेल वैल्यू को सेलिंग प्राइस निकालने के लिए क्वांटिटी सोल्ड से क्या कर दूंगा, डिवाइड कर दूंगा। तो चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं और उसमें जहां जहां जो चीज़ें दो बार आ रही हैं वो क्यों आ रही है पहले उनको समझते हैं, क्योंकि सीए इंटरमीडिएट के लिए ये चैप्टर इस समय वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चल रहा है। आप देखेंगे हर एग्जाम में आपको इस चैप्टर से कोई ना कोई क्वेश्चन मिल रहा है आठ नंबर से लेकर दस नंबर के बीच में। यदि चैप्टर आसान है और आठ नंबर दस नंबर मिल रहे हैं तो हम इस चैप्टर को क्यों छोड़ें, सबसे बड़ी बात तो ये है। ज़्यादा कोई दिक्कत है नहीं, लिमिटेड चीज़ें लिखी हुई हैं, उनके बेस पे आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो ध्यान दीजिए सबसे पहले हमें क्या करना है, ठीक है जी। सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि खर्चे मैंने दो बार क्यों लिखे। पहला पॉइंट मेरे पास है ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव, दूसरा मेरे पास है are and D expenses, और तीसरा मेरे पास है पैकिंग चार्जेस। देखिए भाई, किसी गुड्स को प्रोड्यूस करते टाइम सबसे पहले हम बात कर रहे हैं किसकी, पैकिंग चार्जेस की। सर ये पैकिंग चार्जेस को आपने दो पार्ट में क्यों डिवाइड किया? एक आपके पास है प्राइमरी और दूसरा आपके पास है सेकेंडरी। प्राइमरी पैकिंग चार्जेस वो चार्जेस होते हैं जिसके बिना गुड्स को मार्केट में सेलेबल नहीं बनाया जा सकता। सेलेबल प्रोडक्ट का मतलब है मार्केट में बेचना पॉसिबल नहीं है। जैसे कोल्ड ड्रिंक है, कोल्ड ड्रिंक में मार्केट में तभी बेच पाऊंगा, कोल्ड ड्रिंक में मार्केट में तभी बेच पाऊंगा, ठीक है ना, जब मेरे पास में एक बॉटल होगी। या मैं मिल्क मार्केट में तभी बेच सकता हूं जब मैं एक प्लास्टिक की पैकिंग बनाऊंगा जिसके अंदर मिल्क है, ठीक है जी। तो ये जो पैकिंग है ये मेरी कौन सी पैकिंग है, मतलब ये प्रोडक्ट मैं मार्केट में कब बेच पाऊंगा? यदि मुझे इसमें कोल्ड ड्रिंक बेचनी है तो कोल्ड ड्रिंक मेरी तभी सेल होगी जब मेरे पास में कोई ना कोई कंटेनर होगा। मैं मिल्क मार्केट में तभी सेल कर सकता हूँ। या मान लीजिए मुझे कोई भी चीज़ बेचनी है तो जो भी प्रोडक्ट मेरे को सेलेबल प्रोडक्ट बनाना है और वो लिक्विड फॉर्म में है या सॉलिड फॉर्म में है और उसको बिना पैकिंग के मैं मार्केट में नहीं सेल कर सकता। जैसे अमूल बटर है, उसके ऊपर एक रैपर लगा होता है, बिना रैपर के हम मार्केट में उसको सेल नहीं कर सकते। तो ऐसा जो आपके पास में जो भी प्रोडक्ट पैकिंग के बिना मार्केट में सेलेबल नहीं है वो प्राइमरी पैकिंग हो गई। ये कंटेनर की बात कर रहे हैं। सेकेंडरी का मतलब है, अब यदि आप किसी शॉपकीपर के पास गए और आपने उससे कहा कि भैया मुझे दो लीटर वाली या आधा लीटर वाली, चलो दो लीटर की जगह हम इसको आधा लीटर लिख देते हैं, हाफ लीटर लिख देते हैं, हाफ लीटर। सर दुकानदार से आपने कहा जी ऐसी हाफ लीटर की मुझे बीस यूनिट दे दो, तो ऐसे केस में क्या करेगा दुकानदार? दुकानदार क्या करेगा, वो कहता है जी ये जो बीस यूनिट आपको चाहिए, अब बीस यूनिट बनाऊंगा तो काफ़ी सारी जगह लग जाएगी। वो क्या करता है, एक बड़ा सा कंटेनर ले लेता है गत्ते का और उसके अंदर मान लो चार यहाँ पे, तो ऐसे हमने पांच लाइन बना दी, पाँच इंटू चार कितना हो जाएगा बीस, इसके पीछे भी आपकी बॉटलें। तो ये जो आपका गत्ते का अलग से कंटेनर बना दिया, ऊपर हमने प्लास्टिक से इसको ढक दिया, तो ये जो आपका पैकिंग अब यूज हो रही है ये कौन सी पैकिंग है, सेकेंडरी। और ये वाली जो कंटेनर है ये कौन सा आपका प्राइमरी। तो इसका मतलब पैकिंग दो तरीके की हो गई। इस लिक्विड को बेचने के लिए मुझे जिस पैकिंग की जरूरत सबसे पहले होगी, जिस कंटेनर की, जिसकी रिक्वायरमेंट सबसे पहले होगी, जैसे मेरे को मान लीजिए मिल्क बेचना है, टेट्रा पैक आपने नाम सुना होगा, वो टेट्रा पैक मेरे लिए कौन सी पैकिंग है, प्राइमरी। लेकिन यदि किसी कस्टमर को लार्ज क्वांटिटी मुझे बेचनी है और ऐसे केस में वो बीस यूनिट एक हाथ में नहीं पकड़ सकता, तो हमने कहा कोई बात नहीं, एक हाथ यहाँ लगाएगा, एक हाथ यहाँ लगाएगा और बीस यूनिट वो एक बार में खरीद के ले जाएगा। तो जहाँ पे मुझे लार्ज क्वांटिटी कस्टमर को बेचनी है और उसके लिए मुझे एक और पैकिंग की रिक्वायरमेंट है ताकि उसे कैरी करना आसान हो जाए, वो पैकिंग कौन सी है मेरे लिए, सेकेंडरी। हाँ जी, कोई दिक्कत इसमें?
अब आप सोच रहे होंगे कि सर प्राइमरी और सेकेंडरी का डिफरेंस तो आपने क्लियर कर दिया, बट इसे अलग अलग जगह क्यों लिखा? प्राइमरी पैकिंग का रिलेशन है गुड्स को प्रोड्यूस करके मार्केट में बेचना, प्रोडक्शन से संबंधित है। तो जो भी खर्चे प्रोडक्शन से संबंधित है, मतलब गुड्स को बनाते टाइम खर्च किए जा रहे हैं, अभी सेल करने की बात ही नहीं आई, बनाते टाइम ये मैं कोल्ड ड्रिंक की बॉटल, जब तक मेरे पास बॉटल नहीं होगी मैं आपको ये प्रोडक्ट बेच ही नहीं सकता, तो उसका रिलेशन हो गया प्रोडक्शन से। पर जो सेकेंडरी पैकिंग चार्जेस हैं वो मेरी सेल को इंक्रीज करने के लिए किया गया है। यदि मैं ऐसा कंटेनर ना बनाऊं और कस्टमर से कहूं कि भैया मेरे पास तो कोई थैली नहीं है और आप बीस यूनिट ले जाओ, वो कहता है जी दो चार पाँच दस तो मैं अपने हाथ में रख के ले जा सकता हूँ, बीस नहीं ले जा सकता, तो एक काम करो पाँच अभी दे दो, बाकी मैं कल ले जाऊँगा। अब देखो सबका कल आए ना आए, ये भी तो हो सकता है ना। कल का मतलब क्या है, हो सकता है कि वो कहेगा जी आज मैं आपसे पाँच ले लेता हूँ, पंद्रह उसने किसी रास्ते में से ले ली, तो हो सकता है वो कल ना आए, इससे मेरी सेल कम हो सकती है। तो सेल को प्रमोट करने के लिए जब हमने एक और पैकिंग का खर्चा कर दिया, उसका नाम दे दिया सेकेंडरी, तो वो खर्चा हमने कहाँ ले लिया, cost ऑफ गुड्स सोल्ड निकालने के बाद। तो जो खर्चा cost ऑफ गुड्स सोल्ड निकालने से पहले पहले आता है, मतलब cost ऑफ प्रोडक्शन निकालने से पहले पहले आता है, हम उसे कहते हैं रिलेटेड टू प्रोडक्शन। और जो खर्चे cost ऑफ प्रोडक्शन निकालने के बाद आते हैं हम उसे कहते हैं not related to production, but sales को प्रमोट करने के लिए वो खर्चे किए जा रहे हैं, सेल्स को बढ़ाने के लिए किए जा रहे हैं। तो पहला पॉइंट तो आपके पास आ गया पैकिंग चार्जेस का ये। अब दूसरा पॉइंट आपके पास है आर एन डी एक्सपेंसेस. हाँ जी, आर एन डी एक्सपेंसेस का मतलब क्या है? आर एन डी एक्सपेंसेस का मतलब है कि जो प्रोडक्ट हम कस्टमर को बनाकर बेच रहे हैं वो प्रोडक्ट कस्टमर के लिए सूटेबल है या नहीं, उस प्रोडक्ट को बनाने से पहले हमें मार्केट की रिसर्च करनी चाहिए। आप एक काम करो, पहले नोट कर लीजिए, ठीक है ना, नोट करना आपके लिए ज़रूरी भी है। चलिए भाई आगे चलते हैं। अब आगे देखिए, हाँ जी, आर एन डी एक्सपेंसेस की बात करते हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर। ये खर्चे कब किए जा रहे हैं, ठीक है जी, प्रोडक्शन करने से पहले या प्रोडक्शन करने के बाद, बिफोर प्रोडक्शन या आफ्टर प्रोडक्शन। हाँ जी, बिफोर प्रोडक्शन का मतलब है कि आप अपने प्रोडक्ट की रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर क्यों इनकर कर रहे हो, क्योंकि आप जानना चाहते हैं कि जैसा गुड्स कस्टमर को चाहिए क्या हम वैसा गुड्स उसको बनाकर दे पा रहे हैं या नहीं दे पा रहे। सपोज करते हैं कि यदि कोई पेन, मान लो मैं एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हूँ पेन बनाने की, और मैं अपने पेन को इस तरीके से बनाकर बेचना चाहता हूँ कि जैसे ही वो पेन कस्टमर को दिखाई दे, कस्टमर जैसे ही उस पेन को यूज़ करेगा, लिख के देखेगा, उसका दिल खुश हो जाए। वो कहता है यार पेन को पकड़ने में भी मुझे बड़ी आसानी हो रही है, पेन का जो फ्लो है वो भी बहुत अच्छा है, पेपर पे लीक भी नहीं हो रहा, फर्स्ट पेज पे लिखता हूँ तो बैक साइड पे भी नहीं दिख रहा, और विजिबिलिटी भी अच्छी है, और सबसे बढ़िया उसका दाम बड़ा कम है। यदि मैं कोई ऐसा पेन कस्टमर को दे दूँ जो पाँच रुपये का हो, ठीक है जी, प्राइस भी पाँच रुपये रखी मैंने, ठीक है जी। दूसरा मैंने उसकी क्वालिटी पे भी ध्यान दिया, प्लास्टिक भी अच्छी रखी, ग्रिप भी अच्छी रखी, उसमें रिफिल भी अच्छा डाला, जेल पेन भी दे दिया, फ्लो भी अच्छा है, ज़मीन पे गिरने के बाद वो ख़राब भी नहीं होता। और कस्टमर को क्या चाहिए, कस्टमर क्या चाहता है, कम पैसे में ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन। अब कस्टमर को ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन देने के लिए मैंने क्या किया, प्रोडक्ट को बनाने से पहले मैं सौ अलग अलग कस्टमर के पास गया, छोटी एज वाले पे, छोटे बच्चों पे, जो मान लीजिए फिफ्थ क्लास से ऊपर ऊपर है, क्योंकि फिफ्थ क्लास के बाद ही नॉर्मली दिल्ली शहर में या दिल्ली के बाहर हम पेन का यूज़ करना स्टार्ट करते हैं। तो उसका मतलब बच्चे को हमें एक ऐसा पेन चाहिए, क्योंकि उसको आदत नहीं है, उसको प्रेशर कम डालने की आदत होती है, मतलब वो यदि पेन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल देगा तो भी दिक्कत आएगी, कम प्रेशर डालेगा तो भी दिक्कत आएगी, पेन को पकड़ने में भी दिक्कत आएगी। तो मुझे ऐसे पेन बनाने हैं जो एक हर उम्र का बच्चा, चाहे वो मान लीजिए कॉलेज में जा रहा है या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में या फिफ्थ स्टैंडर्ड में, या जो लोग मान लीजिए उनसे ऊपर एज के, जैसे मैं हो गया, आप हो गए, सबके लिए वो पेन कंफर्टेबल हो। तो बिफोर प्रोडक्शन मैंने सौ अलग अलग लोगों से पता करा, अलग अलग ग्रुप बना दिया, एज ग्रुप, और उस ग्रुप से मैंने पूछा कि भाई आपको पेन में क्या क्या फीचर्स चाहिए। मान लीजिए मैंने सपोज करते हैं दस साल से लेके पंद्रह साल का एक ग्रुप बना दिया, सोलह साल से लेके पच्चीस साल का एक ग्रुप बना दिया, और पच्चीस से अबव एक ग्रुप बना दिया। उन्होंने कहा भाई सबसे पहले तो इसकी जो क्वालिटी है, क्वालिटी का मतलब है जब पेन आप लिखें स्मूथ होना चाहिए, ठीक है जी, स्मूथ होना चाहिए पेन चलने में। दूसरा उसकी लाइफ क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए, मतलब ज़्यादा देर तक चले। ऐसा ना हो कि तीन चार पेजेस पे वो पेन यूज़ करो, पता चला पेन की इंक ही खत्म हो गई, मतलब इंक भी उसमें अच्छी होनी चाहिए, लाइफ अच्छी होनी चाहिए, ज़्यादा देर चलना चाहिए, स्मूथ भी होना चाहिए, ठीक है जी, उसकी ग्रिप भी अच्छी होनी चाहिए, पकड़ने में भी आसान हो, ठीक है जी, उसका साइज़ भी ना तो लंबा हो ना छोटा हो, मतलब साइज़ भी ठीक हो, शेप भी ठीक हो, सब चीज़ें। और सबसे बड़ी बात है उसकी cost भी क्या हो, कम हो। तो हमने हर बच्चे से, हर ग्रुप में जाके पता करा, हर बंदे से, सबने एक ही खास बात हमें बताई। तो हमने क्या किया, ऐसे प्रोडक्ट को बनाया, ऐसी रिसर्च की हमने अपने प्रोडक्ट को बनाने से पहले जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल कर सके। तो कस्टमर की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए जो हमने रिसर्च प्रोडक्ट को बनाने से पहले किया, उस पर जो खर्चा हुआ, ये सब बातें जानने के लिए जो खर्चा हमने किया, मान लीजिए हमने पचास हज़ार रुपये खर्च कर दिया, तो ये पचास हज़ार रुपये का खर्चा हम क्यों कर रहे हैं, ताकि जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम अपना प्रोडक्ट बनाएं, ताकि जब वो प्रोडक्ट बन के तैयार हो और कस्टमर की जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल होगी तो कस्टमर हमारे से एक की जगह दो, दो की जगह चार पेन खरीदेगा। खुद तो खरीदेगा ही खरीदेगा, दूसरों को सलाह भी देगा कि भाई cost भी कम है और सेटिस्फेक्शन लेवल भी ज़्यादा है। तो ऐसे केस में आप कम एडवर्टीजमेंट लगा के अपने प्रोडक्ट की सेल बढ़ा सकते हो, क्योंकि यहाँ कस्टमर का सेटिस्फेक्शन लेवल बहुत हाई है, जिससे वो आपका खुद ही ऐड कर रहा है और आपकी cost मार्केटिंग की कम हो जाएगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो मैंने खर्चा किया उसका संबंध प्रोडक्ट को बनाने से पहले पहले। लेकिन अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनसे मैंने रिसर्च ही नहीं की थी, तो मैं अपनी सेल्स को प्रमोट भी करना चाहता हूँ, सेल्स को बढ़ाना चाहता हूँ। तो सेल्स को प्रमोट करने के लिए जो मैंने खर्चा किया होगा वो प्रोडक्ट बनने के बाद किया। कौन सी जगह मुझे अपने प्रोडक्ट का एडवर्टीजमेंट करना चाहिए। मान लीजिए मैंने ऐसे स्कूल में ऐड करना चालू कर दिया जहाँ पे मान लीजिए बच्चा नर्सरी क्लास से पढ़ता है, नर्सरी से लेके मान लीजिए फोर्थ क्लास तक पढ़ता है, तो नर्सरी से लेके फोर्थ क्लास के लिए पेन का यूज ही नहीं होता। और यदि मैं दिल्ली के सारे के सारे स्कूल या दिल्ली के बाहर जितने भी स्कूल हैं, एन सी आर में या एन सी आर से बाहर दूसरे स्टेट्स में, उन सभी छोटे छोटे स्कूलों में जाके, जहाँ पे छोटे स्कूल का मतलब जहाँ पे छोटे बच्चों को पढ़ाया जाता है, वहाँ पर मैं अपने पेन का ऐड करना स्टार्ट करूँ तो मेरी सेल होगी नहीं, क्योंकि वहाँ पे पेन की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। तो मेरे जितने भी फ्री सैम्पल्स होंगे उनको देने में जो मेरी लागत लगी होगी वो सब बर्बाद हो जाएगी। तो मुझे अपने प्रोडक्ट को कहाँ बेचना है, कहाँ उसका एडवर्टीजमेंट करना है, कहाँ सैंपल देना है, वो जब तक मुझे नहीं पता लगेगा लोकेशन उसकी कौन सी सही है, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मार्केटिंग डिपार्टमेंट से कंसर्न करना पड़ेगा और वो मुझे बताएंगे कि मुझे अपने प्रोडक्ट को कहाँ कहाँ बेचना चाहिए ताकि कम एडवर्टीजमेंट का, सेल्स प्रमोशन का खर्चा कम हो और मेरी सेल्स क्या हो, बढ़े। तो सेल्स प्रमोशन के लिए जो मैंने मार्केटिंग का खर्चा किया, आर एन डी की, किस मार्केट में बेचना है, किस मार्केट में नहीं बेचना, कहाँ पे ज़्यादा एडवर्टीजमेंट करना है, कहाँ पे कम करना है, वहाँ पर मान लीजिए मेरे बीस हज़ार रुपये खर्च हो गए। तो अब ये जो बीस हज़ार रुपये का खर्चा किया गया है वो प्रोडक्ट को बनाने के लिए नहीं किया गया, मतलब ये आर एन डी किसके लिए की जा रही है, मार्केट की, कि किस मार्केट में मुझे अपना गुड बेचना है, किस मार्केट में मुझे नहीं बेचना, कौन से लेवल पे एडवर्टीजमेंट करना है क्लास में, कौन से लेवल पे एडवर्टीजमेंट नहीं करना। बात समझ में आ गई।
तो कोई भी ऐसा खर्चा जिसका संबंध प्रोडक्शन से है वो cost आपको कहाँ पे लिखनी है, cost ऑफ प्रोडक्शन निकालने से पहले, क्योंकि उसका संबंध गुड्स को बनाने से है। लेकिन यदि कोई खर्चा गुड्स को बनाने के बाद सेल्स को प्रमोट करने के लिए किया जा रहा है, जैसे आपने देखा सेकेंडरी पैकिंग चार्जेस सेल्स को प्रमोट करने के लिए किया गया, किस मार्केट में अपने प्रोडक्ट को बेचे ताकि कम पैसा लगा के हमारा ज़्यादा गुड्स बिके, सेल्स प्रमोशन एक्सपेंस के लिए हम मार्केटिंग की रिसर्च कर रहे हैं, मतलब सेल्स को बढ़ाने के लिए मार्केट की रिसर्च कर रहे हैं। Are and D expenditure का रिलेशन किससे है, सेल्स से या प्रोडक्शन से, बताइए भाई। तो आप कहोगे सर इसका रिलेशन प्रोडक्शन से तो नहीं है, सेल्स को प्रमोट करने से है। इसका मतलब आप अपना गुड्स बेचे कहाँ पर, उसकी एडवर्टीजमेंट का सोच रहे हो, उसकी मार्केटिंग का सोच रहे हो, are and D कर रहे हो, वो खर्चा जो बीस हज़ार रुपये आप कर रहे हो, कौन सा खर्चा है, प्रोडक्शन के बाद का, तो कहाँ पे लिखना पड़ेगा, not related to production, मतलब कि cost ऑफ प्रोडक्शन निकालने के बाद। तो यदि एग्जाम में आपके दो खर्चे हैं are and D के, तो आपको देखना पड़ेगा रिलेटेड टू प्रोडक्शन है या आफ्टर प्रोडक्शन है। ठीक इसी तरीके से एक लास्ट पॉइंट है, क्योंकि लास्ट पॉइंट कंप्लीट होते ही फिर आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन चालू हो जाएंगे। ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस भी मैंने दो बार लिखा हुआ है, क्यों दो बार लिखा है जरा उसको भी समझ लेते हैं। देखिए भैया, हाँ जी, ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट, सबसे पहले हम गए ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट के पास, हमने उनसे पूछा जी आपके यहाँ पे कितने एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं, नंबर ऑफ एम्प्लॉइज कितने आपके यहाँ। उन्होंने कहा जी हमारे यहाँ पे इस समय पांच एम्प्लॉइज काम कर रहे हैं। मैंने उनसे पूछा कि जो पांच एम्प्लॉइज आपके यहाँ काम कर रहे हैं उनकी एवरेज सैलरी कितनी है। उन्होंने कहा जी एक बंदे की एवरेज सैलरी पर एम्प्लॉय हमारी दस हज़ार रुपये, तो उसका ना टोटल सैलरी कितनी होगी भाई, पाँच इंटू दस हज़ार, मतलब कि पचास हज़ार रुपये। अब पचास हज़ार रुपये का खर्चा एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट के लिए किया जा रहा है, कितने एम्प्लॉइज़ के लिए, पाँच। फिर हमने एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट से पूछा कि ये जो पांच एम्प्लॉइज़ आपने रखे हुए हैं, ये पांच एम्प्लॉइज़ क्या काम करते हैं। उन्होंने कहा जी पांच में से हमारे जो तीन एम्प्लॉइज़ हैं वो ये देखते हैं कि फैक्ट्री के अंदर जो काम चल रहा है वो वैसे ही चल रहा है जैसे हमने उनको सलाह दी थी, जैसे हमने प्लानिंग की थी। और दो एम्प्लॉइज़ हमने रखे हुए हैं ये देखने के लिए कि सेल डिपार्टमेंट को जो टारगेट दिया गया था वो उसी तरीके से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे, क्या वो टारगेट अचीव कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, मार्केटिंग डिपार्टमेंट वाले ढंग से काम कर रहे नहीं कर रहे। इसका ना तीन लोगों का फोकस फैक्ट्री से और दो लोगों का फोकस सेल डिपार्टमेंट से। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो तीस हज़ार रुपये सैलरी तीन लोगों को दी जा रही है और ये दो लोगों को बीस हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं, वो देने का काम तो कर रहा है एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट। इसका मतलब खर्चा तो एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट का है, लेकिन ये खर्चा वो चार्ज किससे करेगा? पहला पॉइंट है खर्चा चार्ज किससे करेगा। तो एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट कहता है इनकर तो हमने किया है, लेकिन ये खर्चा अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए किया जा रहा है। तो तीस हज़ार रुपये का जो खर्चा है एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट का, उसका संबंध है रिलेटेड टू प्रोडक्शन, और हम इसे कह सकते हैं not related to production. आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या समझा रहा हूँ। कोई भी खर्चा यदि फैक्ट्री से रिलेटेड हो और फैक्ट्री में गुड्स को बनाने का काम किया जाता है, तो ऐसे खर्चे को कहते हैं रिलेटेड टू प्रोडक्शन। तो ये जो तीस हज़ार रुपये है वो आपको यहाँ लिखना है, और ये जो नीचे वाला बीस हज़ार रुपये है वो आपको यहाँ पे लिखना है, जनरल ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव के नाम से। तो फटाफट से नोट कर लीजिए। हाँ जी, छोटा सा एक फॉर्मेट है, उसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। कोई भी खर्चा जिसका संबंध प्रोडक्शन से है आप उसे cost ऑफ प्रोडक्शन निकालने से पहले पहले लिखेंगे, और यदि किसी खर्चे का संबंध सेल्स को बढ़ाने के लिए, तो इसका मतलब उसका रिलेशन प्रोडक्शन से नहीं है। तो ऐसे खर्चों को कहाँ पे लिखोगे? cost ऑफ प्रोडक्शन निकालने के बाद लिखोगे। हाँ जी, नोट कर लिया सबने? चलिए कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करते हैं, ताकि जो फॉर्मेट मैंने आपको लिखवाया है उसको कैसे यूज़ करना है एग्जाम में, अच्छे नंबर कैसे लाने कम समय में, वो सब कुछ पता चल जाएगा आपको। हाँ जी, एग्जाम्पल आपके लिए मैं लिख रहा हूँ, एग्जाम्पल नंबर वन। हाँ जी, सबसे पहले हमें क्वेश्चन में दे रखा है डायरेक्ट मटेरियल चार लाख रुपए। हाँ जी, डायरेक्ट वेजेस हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है ढाई लाख रुपए, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड।
डायरेक्ट एक्सपेंसेस हमारे पास में लिखा हुआ है दस हज़ार रुपये, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, हमें क्वेश्चन में फैक्ट्री ओवरहेड, ओवरहेड को मैंने शॉर्ट में लिख दिया ओ एस से, लिखा है सिक्सटी परसेंट ऑफ वेजेस, मतलब जो भी आपकी वेजेस है ढाई लाख रुपए, उसका साठ परसेंट फैक्ट्री ओवरहेड का खर्चा आएगा, मतलब फैक्ट्री का खर्चा ही आएगा। हाँ जी, office and administrative overhead, office and administrative overhead में पहला पॉइंट उन्होंने लिखा रिलेटेड टू प्रोडक्शन रुपीज चालीस हज़ार रुपये, और लिखा है not related to production बीस हज़ार रुपये। हाँ जी, पैकिंग चार्जेस, पैकिंग चार्जेस के लिए हमारे को क्वेश्चन में एक नाम दे रखा है प्राइमरी और दूसरा आपके पास है सेकेंडरी। इसी तरीके से आपके पास में are and D expenses हैं related to production, not related to production.
हाँ जी, इसमें कुछ चीज़ें अभी और लिखनी बाकी है, जगह का मैं साइड में लिख देता हूँ। जैसे हमारे पास में क्वेश्चन में opening stock, closing stock, work in progress, finish goods. हाँ जी, W I P finish goods, क्योंकि अभी एग्जाम्पल वन है तो जितनी इंफॉर्मेशन मेरे को लगता है इस फॉर्मेट के लिए सुटेबल है वो लिख दी मैंने। हाँ जी, यहाँ पे लिखा मैंने दस हज़ार पे, तेरह हज़ार पे, अट्ठारह हज़ार, पच्चीस हज़ार। तो सबसे पहले आप एग्जाम्पल नोट कीजिए और एग्जाम्पल नोट करने के बाद इस फॉर्मेट की मदद से हमें कंपनी को बता के देना है कि जो गुड्स वो बनाकर बेचना चाहते हैं उस पर उनकी cost कितनी आएगी, उनका प्रॉफिट कितना होगा और वो जो सामान कस्टमर को बेच रहे हैं उससे उनकी सेल वैल्यू कितनी होगी। फटाफट से आप क्वेश्चन नंबर वन मतलब एग्जाम्पल नंबर वन नोट कर लीजिए। देखिए एग्जाम्पल वन को कंटिन्यू करते हैं और एग्जाम्पल वन में फॉर्मेट आपके सामने बने हुए है, मुझे तो सिर्फ क्या करना है, क्वेश्चन जो एग्जाम में दे रखा होगा उसकी वैल्यू कैसे पुट करनी है वो बताना है आपको। देखिए भैया किस तरीके से अपने क्वेश्चन को करना है। तो सबसे पहले देखिए ये आपका कंप्लीट फॉर्मेट है। हाँ जी, फॉर्मेट में आप एक काम कर सकते हैं, देखिए भाई, सबसे पहले हमारे पास है डायरेक्ट मटेरियल cost. तो जैसे मैंने क्वेश्चन को देखा तो उसमें मुझे डायरेक्ट मटेरियल cost कितनी लिखी हुई दिखाई दी। हाँ जी, डायरेक्ट मटेरियल cost मेरे पास है चार लाख रुपए। तो ये आपका एग्जाम्पल है, इसके लिए मुझे करना है सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में सबसे पहला काम मेरा क्या होगा, क्वेश्चन पढ़ने के बाद फॉर्मेट बनाना। तो समझ लो मैंने आपके लिए बना दिया। हाँ जी, बात समझ में आ रही है सबको? तो आपके पास पहला खर्चा कौन सा है? पहला खर्चा आपके पास है डायरेक्ट मटेरियल के नाम से चार लाख रुपए, जो मैंने यहाँ पे लिखा चार लाख रुपए। सेकंड मेरे पास है डायरेक्ट वेजेस दो लाख पचास हज़ार रुपये। तीसरा मेरे पास है डायरेक्ट एक्सपेंसेस दस हज़ार रुपये। तो मैन्युफैक्चरर को हमने समझाया कि जो गुड्स आप बनाकर बेचना चाहते हैं उस गुड्स को बनाकर बेचने में आपका सबसे पहले जो खर्चा होगा, इनिशियल जो cost लगेगी जिसको प्राइम cost कहते हैं, वो आपका लगेगा चार लाख प्लस दो लाख छः लाख साठ हज़ार रुपये। हाँ जी, छः लाख साठ हज़ार रुपये आपकी अभी प्राइम cost है। इसके बाद आपका फैक्ट्री एक्सपेंसेस जो कि वेजेस का सिक्सटी परसेंट है। अब आपकी वेजेस है ढाई लाख रुपये और ढाई लाख का साठ परसेंट यदि मैं आपसे पूछूं कितना है तो आप कहोगे सर एक लाख पचास हज़ार रुपये, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। हाँ जी, ओपनिंग डब्ल्यू I P और क्लोजिंग डब्ल्यू I P आपके पास क्वेश्चन में दिया हुआ है दस हज़ार रुपये और आपको दिया हुआ है तेरह हज़ार रुपये, तो ten thousand and thirteen thousand. ये एडजस्टमेंट हम क्यों करते हैं डब्ल्यू I P की? डब्ल्यू I P का मतलब होता है semi finish goods partly completed. अब यदि कोई गुड्स पार्टली कंप्लीटेड है तो मैं उसे कस्टमर को तो सेल कर नहीं सकता, तो जो काम आज इनकम्प्लीट है उसके पैसे मैं कस्टमर से आज नहीं लूंगा, ये सोच कर कि ये गुड्स अभी इनकम्प्लीट है, मुझे ये गुड्स कंप्लीट बना के देना है। तो मैंने उस काम को करने में जितने पैसे आज लगा दिए जो अभी इनकम्प्लीट है, पार्टली कंप्लीट है, वो पैसे आज मैं कस्टमर से नहीं लूंगा, माइनस कर दूंगा। और मुझे लगता है कि ये काम कल पूरा हो जाएगा, तो आज का क्लोजिंग अगले दिन, जैसे आज की तारीख आपके पास क्या है, आज आपकी तारीख क्या है, आज है आपका आठ फरवरी, तो आठ फरवरी का जो क्लोजिंग स्टॉक होगा वो आज आठ तारीख को माइनस हो जाएगा, नौ तारीख की सुबह ये बन जाएगा ओपनिंग। यदि नौ तारीख को भी काम नहीं हुआ तो नौ तारीख का जो सुबह आपने ओपनिंग लिखा था शाम को क्लोजिंग के नाम से क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे, ताकि आप कस्टमर से वही cost चार्ज कर सको जो cost गुड्स को बनाकर बेचने में लगी। मतलब जितना गुड्स मैं कस्टमर को बेच रहा हूँ उसकी cost कितनी है, मेरे को कस्टमर से उतना लेना है। तो बताइए कितना आएगा कैलकुलेटर की मदद से, छः लाख साठ हज़ार हाँ जी, एट लाख सेवन थाउजेंड मेरे पास में आ गया टोटल अमाउंट। अब ऑफिस का खर्चा मुझे दो बार दिया हुआ है, रिलेटेड टू प्रोडक्शन चालीस हज़ार रुपये और not related to production बीस हज़ार रुपये। तो चालीस हज़ार रुपये तो मैंने यहाँ पे लिखा और देखिए भाई बीस हज़ार रुपये मैंने यहाँ पे लिख दिया, चालीस हज़ार रुपये यहाँ पे लिखा, बीस हज़ार रुपये यहाँ लिखा। ऐसे ही पैकिंग चार्जेस में प्राइमरी पैकिंग चार्जेस है पच्चीस हज़ार रुपये और सेकेंडरी आपके पास है पाँच हज़ार रुपये। R and D expenses related to production अट्ठारह हज़ार रुपये और not related to production बारह हज़ार रुपये। सेलिंग ओवरहेड आपके पास है तीस हज़ार रुपये। हाँ जी, टोटल cost जो भी हमारी होगी उसका बीस परसेंट मुझे प्रॉफिट चाहिए और टोटल cost को निकालने के लिए अभी मुझे ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू भी लिखनी पड़ेगी फिनिश गुड्स की, जो कि मेरे पास क्वेश्चन में कितनी है अट्ठारह हज़ार और कितनी है पच्चीस हज़ार। हाँ जी, इस फॉर्मेट में एक चीज़ मैंने इस एग्जाम्पल में नहीं दी थी, क्वालिटी कंट्रोल cost. अब आप सोचोगे सर क्वालिटी कंट्रोल cost का मतलब क्या है? जब किसी प्रोडक्ट को हम प्रोड्यूस करते हैं तो बहुत सारे ऐसे मैन्युफैक्चर होते हैं जो क्वालिटी पे ध्यान नहीं देते, वो कहते हैं यार जैसा बन रहा है बेचो दो, मार्केट में नाम अच्छा है बिकता रहेगा। लेकिन कुछ ऐसे ब्रांड हैं, कुछ ऐसे मैन्युफैक्चरर हैं जो कहते हैं यार क्वालिटी नहीं गिरनी चाहिए। तो वो क्या करते हैं, क्वालिटी कंट्रोल cost का मतलब क्या है, वो एक डिपार्टमेंट बनाते हैं जिसका काम क्या है कि जो प्रोडक्ट हम बनाकर कस्टमर को देना चाहते हैं उसकी क्वालिटी किसी भी हालत में गिरनी नहीं चाहिए, जो लेवल आपने फिक्स कर रखा है, जो स्टैंडर्ड आपने फिक्स कर रखा है उससे नीचे नहीं जाना चाहिए। तो क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट का काम क्या है कि जो प्रोडक्ट मेरी फैक्ट्री में बन रहा है हम उसकी क्वालिटी क्या करते हैं, मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। तो उस डिपार्टमेंट के जो भी एम्प्लॉयज़ होंगे, जो भी वर्कर होंगे, जो भी हेड होगा, वो सिर्फ यही काम कर रहा होगा कि हमारे प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है जो हमने फिक्स कर रखी है वो रहे या उससे इम्प्रूव हो। तो उस डिपार्टमेंट का जो भी खर्चा होगा उस खर्चे को हमने नाम दे दिया क्वालिटी कंट्रोल cost, जिसका रिलेशन गुड्स को प्रोड्यूस करने से है, जो इस क्वेश्चन में अभी नहीं दे रखा तो मैंने यहाँ पर नहीं लिख दिया। या आप एक काम कर सकते हैं, लिखो ही मत जब है ही नहीं तो। अब आप बताइए मुझे मेरी टोटल cost कितनी आ जाएगी, आठ लाख सात हज़ार रुपये प्लस चालीस हज़ार रुपये प्लस पच्चीस प्लस अट्ठारह, मतलब कि आठ लाख नब्बे हज़ार।
हाँ जी, आठ लाख नब्बे में हमने ओपनिंग का अट्ठारह हज़ार प्लस कर दिया और बेटा कल हाँ क्लोजिंग का माइनस किया पच्चीस हज़ार, तो आठ लाख तिरासी हज़ार, eight lakh eighty three thousand हमारे पास आ जाएगा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। अब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में हमने प्लस किया थर्टी थाउजेंड, प्लस किया ट्वेंटी थाउजेंड, प्लस किया फाइव थाउजेंड, प्लस किया ट्वेल्व थाउजेंड, तो हमारे पास में टोटल cost आ गई नौ लाख पचास हज़ार। इसका ना जो गुड्स मैंने कस्टमर को बेचा है, जो गुड्स मैंने कस्टमर को बेचा है उसकी टोटल cost आ गई नौ लाख पचास हज़ार। मैन्युफैक्चरर चाहता है कि मुझे मेरा प्रॉफिट मेरी cost का कितना मिले, बीस परसेंट मिले, तो मेरी cost का मुझे बीस परसेंट प्रॉफिट चाहिए, मतलब कि नौ लाख पचास हज़ार का मुझे बीस परसेंट प्रॉफिट चाहिए। तो नौ लाख पचास हज़ार का बीस परसेंट कितना निकाल दूँ, एक लाख नब्बे हज़ार। इसका मतलब मुझे अपना गुड्स कस्टमर को कितने में बेचना चाहिए, ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपये में। तो ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपये में मुझे अपना गुड्स कस्टमर को बेचना चाहिए। अच्छा, एक बार क्वेश्चन करने के बाद ज़रा प्लस माइनस को चेक भी कर लीजिए ताकि एग्जाम में आपके कोई नंबर ना कटे लापरवाही की वजह से। सबसे पहले हमने लिखा मटेरियल का चार लाख, फिर वेरियस का लिखा ढाई लाख, फिर डायरेक्ट एक्सपेंस का लिखा दस हज़ार। मतलब सारे पॉइंट आपके कवर होने चाहिए। तो पॉइंट नंबर वन कवर हो गया, पॉइंट नंबर टू कवर हो गया, पॉइंट नंबर थ्री फैक्ट्री का खर्चा वेजेस का साठ परसेंट है, मतलब ढाई लाख का साठ परसेंट डेढ़ लाख रुपये, ये भी हो गया। हाँ जी, ऑफिस के दो खर्चे चालीस हज़ार बीस हज़ार, तो चालीस हज़ार यहाँ गया, बीस हज़ार रुपये यहाँ गया, ये दोनों भी हो गए। प्राइमरी और सेकेंडरी पैकिंग है पच्चीस हज़ार और पाँच हज़ार, ये भी दोनों हो गए। आर एन डी एक्सपेंसेस अट्ठारह हज़ार बारह हज़ार अट्ठारह हज़ार और आपके पास कितना है बारह हज़ार, ये भी हो गए। सेलिंग ओवरहेड तीस हज़ार, ये भी तीस हज़ार हो गया। हाँ जी, डब्ल्यू I P का ओपनिंग दस हज़ार, क्लोजिंग कितना आपका तेरह। फिनिश गुड्स का ओपनिंग आपके पास है अट्ठारह हज़ार और क्लोजिंग कितना पच्चीस। इस तरीके से फाइनल वैल्यू आप एक बार चेक कर लीजिए, कोई कोई गड़बड़ तो नहीं है। तो सबसे पहले हमने लिखा चार लाख प्लस ढाई लाख प्लस दस हज़ार, हमारे पास आ गया छः लाख साठ हज़ार, प्लस एक पचास प्लस दस माइनस तेरह हज़ार, हमारे पास आ गया आठ लाख सात हज़ार, प्लस चालीस हज़ार प्लस पच्चीस हज़ार प्लस अट्ठारह हज़ार, हमारे पास आ गया आठ लाख नब्बे हज़ार, प्लस अट्ठारह हज़ार माइनस पच्चीस हज़ार, हमारे पास आ जाएगा eight lakh eighty three thousand, plus thirty thousand plus twenty thousand plus five thousand plus twelve thousand, हमारे पास आएगा नौ लाख पचास हज़ार। अब नौ लाख पचास हज़ार में कंपनी चाहती है कि हमें हमारी cost का बीस परसेंट मुनाफा हो, मतलब प्रॉफिट हो, तो हमने प्रॉफिट जोड़ दिया इसका बीस परसेंट।
और ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपये हमारी सेल वैल्यू आ गई। अब किसकी सेल वैल्यू आ गई? मान लीजिए हम कस्टमर को दस हज़ार यूनिट बेच रहे हैं, दस हज़ार यूनिट हम कस्टमर को बेच रहे हैं, क्वांटिटी सोल्ड दस हज़ार सपोज करते हैं इस क्वेश्चन में क्वांटिटी सोल्ड दस हज़ार है, तो ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपये को यदि मैं दस हज़ार यूनिट से डिवाइड कर दूं और मैं जानना चाहूँ कि मेरी सेलिंग प्राइस पर यूनिट कितनी है, तो सेलिंग प्राइस पर यूनिट निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? यदि मुझसे क्वेश्चन में कहा जाए सेलिंग प्राइस पर यूनिट भी बताइए कितनी है, तो मैं कहूँगा जी बहुत आसान तरीका है, सेल वैल्यू को डिवाइड कर दो किससे, क्वांटिटी सोल्ड से। अब सेल वैल्यू मेरे पास कितनी है, ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपये, और क्वांटिटी सोल्ड मेरे पास कितनी है, दस हज़ार। इसका मतलब एक सौ चौदह रुपये पर यूनिट के हिसाब से मुझे अपना प्रोडक्ट मार्केट में क्या करना चाहिए, बेचना चाहिए। ग्यारह लाख चालीस हज़ार को मैंने दस हज़ार से डिवाइड किया तो आपके पास आपके प्रोडक्ट की सेलिंग प्राइस आ गई एक सौ चौदह रुपये। मतलब एक सौ चौदह रुपये के हिसाब से मुझे अपना गुड मार्केट में बेचना चाहिए। चलिए भाई, कोई दिक्कत है यहाँ तक किसी को? तो फटाफट से सारी चीज़ें आप नोट कीजिए, आपको तीन चार मिनट का मैं टाइम देता हूँ। हाँ जी, तब तक आप सॉल्यूशन नोट कीजिए और एक मैं आपके लिए एक नया एग्जाम्पल बनाता हूँ।
देखिए एग्जाम्पल नंबर टू आपका मैंने बना दिया, जिसके अंदर अब कुछ चीज़ें डायरेक्टली नहीं दे रखी। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड डेढ़ लाख, मतलब टोटल ऑफिस का खर्चा डेढ़ लाख रुपए बता रखा है, टोटल ऑफिस का खर्चा डेढ़ लाख रुपए बता रखा है, लेकिन उसमें प्रोडक्शन से संबंधित केवल कितनी cost है, साठ परसेंट।
क्वालिटी कंट्रोल cost भी मैंने लिख दी यहाँ पे पंद्रह हज़ार। पैकिंग चार्जेस पचास हज़ार रुपये इन टोटल है, जिसमें थर्टी परसेंट प्राइमरी है तो बाकी का सेवेंटी परसेंट हो गया सेकेंडरी। मतलब कि फॉर्मेट तो आपका यही रहेगा, फॉर्मेट तो आपका भी यही रहेगा, फॉर्मेट में सिर्फ आपकी वैल्यू बदल जाएगी। हाँ जी, जब तक आप क्वेश्चन नोट करेंगे मैं एक काम करता हूँ, फॉर्मेट जो है उसको बना लेता हूँ, क्योंकि सारा खेल है फॉर्मेट का। हाँ जी, एग्जाम्पल नंबर टू यदि सभी ने नोट कर लिया तो उसका सॉल्यूशन के लिए हमें चाहिए फॉर्मेट, और फॉर्मेट आपकी नज़रों के सामने इस समय। हाँ जी, फॉर्मेट के साथ साथ मैं भी आपके सामने आ गया, ठीक है ना। तो कॉस्ट शीट का ये जो फॉर्मेट आपके सामने बना हुआ है बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। जैसे जैसे आप बेटा खर्चा करते जाओगे उस सीक्वेंस में आपको ये सारे खर्चे लिखने हैं। पहला खर्चा मटेरियल का है, दूसरा आपका वर्कर, तीसरा डिज़ाइन, चौथा फैक्ट्री, उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव, फिर सेलिंग। और उसके बीच में यदि कोई डिपार्टमेंट एक्स्ट्रा खर्चे कर रहा है, मतलब क्वालिटी कंट्रोल का खर्चा अलग है, प्राइमरी पैकिंग के नाम से अलग हो रहा है, आर एन डी के नाम से अलग हो रहा है, तो ये खर्चे हमें देखना पड़ेगा कि इनका संबंध प्रोडक्शन से है या नहीं। तो यदि खर्चे प्रोडक्शन से संबंधित है तो वो खर्चे cost ऑफ प्रोडक्शन को निकालने से पहले पहले लिखने, और यदि उनका रिलेशन प्रोडक्शन से नहीं है तो आपको वो बाद में लिखना है। अब आप सोचोगे सर क्या फ़र्क पड़ता है कि खर्चा ऊपर लिखें या नीचे लिखें, लास्ट में तो टोटल सेम आएगा। ये बेटा हम सोचते हैं ऐसा ऐसा सोचते कि आंसर सेम आएगा, नहीं। जब आप अपने क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू निकालोगे, मतलब जब आप फिनिश गुड्स की वैल्यू, अभी तो आपको मैंने निकाल के दी हुई है, अभी तो मैंने आपको फिनिश गुड्स के क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू निकाल के दी हुई है, हाँ जी, ये तो आपका अभी एक तरीके से फर्स्ट पार्ट चल रहा है कॉस्ट शीट का। जब आपकी नेक्स्ट क्लास होगी तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा कि cost ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर और नीचे लिखे जाने से आइटम पे क्या फ़र्क पड़ता है क्लोजिंग स्टॉक पे। क्योंकि यदि क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू क्वेश्चन में नहीं दे रखी होती, मैं आपको इन शॉर्ट समझा देता हूँ। यदि मान लीजिए किसी क्वेश्चन में मुझे क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू नहीं दे रखी, कौन से क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू नहीं दे रखी, फिनिश गुड्स की, तो कॉस्ट अकाउंटेंट अपना आंसर कैसे निकालते होंगे? दो मिनट के लिए ध्यान से समझो, थोड़ी देर में आपको समझ में आ जाएगा क्यों मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, इतनी बात पे जोर डाल रहा हूँ कि ये खर्चे ऊपर लिखने हैं, ये खर्चे नीचे लिखने हैं। क्यों बोल रहा हूँ बार बार मैं आपको। यदि मुझे किसी क्वेश्चन में क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू निकालनी है, किसकी, फिनिश गुड्स की, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा उसका फॉर्मूला होगा cost of production divided by quantity produce. हाँ जी, जनरली ये फॉर्मूला यूज किया जाता है कॉस्ट अकाउंटेंट के द्वारा। हाँ जी, इस चमत्कारी फॉर्मूले की मदद से, हाँ जी, चमत्कारी फॉर्मूले की मदद से कॉस्ट अकाउंटेंट पता लगा लेते हैं कि जो क्वांटिटी फिनिश गुड्स की हमारी नहीं बिकी, क्लोजिंग स्टॉक है फिनिश गुड्स का, यदि उसकी वैल्यू क्वेश्चन में नहीं दे रखी होती तो हम इस फॉर्मूले की मदद से अपना आंसर निकालते हैं। अब आप सोचोगे यदि क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू मुझे क्वेश्चन में ना दे रखी होती है पचास हज़ार रुपये, तो इस वैल्यू को निकालने के लिए कॉस्ट अकाउंटेंट इस फॉर्मूले का प्रयोग करते और उस फॉर्मूले से जो वैल्यू निकल के आएगी वो वैल्यू आपको यहाँ पे लिखनी है। इस फॉर्मूले से जो वैल्यू निकल के आएगी वो वैल्यू आपको यहाँ पे लिखनी है। अब यदि cost ऑफ प्रोडक्शन आपका गलत हो जाएगा, मतलब cost ऑफ प्रोडक्शन की जो वैल्यू आप यहाँ लिखोगे वो गलत हो जाएगी, तो आप समझो cost ऑफ प्रोडक्शन की वैल्यू गलत होने से आपका क्लोजिंग स्टॉक का अमाउंट गलत हो जाएगा, क्लोजिंग स्टॉक का अमाउंट गलत होने से cost ऑफ गुड्स सोल्ड गलत हो जाएगा, टोटल cost गलत हो जाएगी, प्रॉफिट गलत हो जाएगा, सेल वैल्यू गलत हो जाएगी। मतलब गलती पे गलती हो ही जा रही है। और आप कहते हो सर एक छोटी सी गलती तो की है, हमने चीज़ों को ऊपर लिख दिया, क्या फ़र्क पड़ता है? बेटा फ़र्क पड़ता है। यदि चीज़ों को ऊपर लिख दोगे तो cost ऑफ प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाएगी, जिससे क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू गलत निकलेगी, जिससे बाकी का आगे का सारा काम गलत हो जाएगा। मतलब आपके साथ ये ना हो, आपको ध्यान देना पड़ेगा किसका संबंध रिलेटेड टू प्रोडक्शन और किसका संबंध प्रोडक्शन से नहीं है। बात समझ में आ गई सबको? चलिए तो मैं अभी आपको एग्जाम्पल नंबर टू का सॉल्यूशन करके दिखाता हूँ, जिसमें डायरेक्ट मटेरियल मेरे पास है बेटा पाँच लाख रुपए, वेजेस मेरे पास है तीन लाख रुपए, डायरेक्ट एक्सपेंसेस है मेरे पास में पंद्रह हज़ार रुपये। तो पाँच और तीन आठ, आठ लाख पंद्रह हज़ार रुपये मेरे पास आ गई इनिशियल cost, मतलब कि प्राइम cost. अब फैक्ट्री का खर्चा ये कहते हैं जी वेजेस का अस्सी परसेंट है। वेजेस मुझे दिखाई दे रही है तीन लाख रुपए और मुझे चाहिए इसका अस्सी परसेंट, मतलब कि आठ लाख, हाँ अस्सी परसेंट कितना हुआ तीन लाख का, दो लाख चालीस हज़ार रुपये। हाँ जी, तीन लाख का अस्सी परसेंट मेरे पास आ गया दो लाख चालीस हज़ार। अब opening stock W I P का मुझे क्वेश्चन में दिया हुआ है, मतलब कि पच्चीस हज़ार रुपये और कितना तीस हज़ार रुपये।
तो बताइए मैं कितना लिखूंगा। हाँ जी, आठ लाख पंद्रह हज़ार में मुझे जोड़ना कितना है, दो लाख चालीस हज़ार रुपये प्लस पच्चीस माइनस तीस, तो मेरे पास में आ जाएगा दस लाख पचास हज़ार रुपये। हाँ जी, दस लाख पचास हज़ार रुपये। दस लाख पचास हज़ार रुपये में ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन का जो खर्चा है वो मुझे दे रखा है डेढ़ लाख रुपये। अब यहाँ पे देखना पड़ेगा डेढ़ लाख रुपए में कितना खर्चा रिलेटेड टू प्रोडक्शन है। तो डेढ़ लाख रुपए में साठ परसेंट रिलेटेड टू प्रोडक्शन है, मतलब कि डेढ़ लाख का साठ परसेंट अमाउंट मुझे यहाँ लिखना है और बाकी का चालीस परसेंट अमाउंट मुझे यहाँ पे लिखना है। तो नब्बे हज़ार रुपये मुझे यहाँ पे लिखना है और साठ हज़ार रुपये मुझे यहाँ पे लिखना है। ठीक है जी, इतना। अब आगे देखिए क्वेश्चन में। हाँ जी, क्वालिटी कंट्रोल cost आपके पास है पंद्रह हज़ार रुपये। फिर पैकिंग चार्जेस आपके पास पचास हज़ार रुपये है। पैकिंग चार्जेस जो पचास हज़ार रुपये है उसमें थर्टी परसेंट प्राइमरी है, तो पचास हज़ार का तीस परसेंट बेटा आपने यहाँ लिखना है और बाकी का मान लिया जाएगा सेकेंडरी। तो सेकेंडरी पैकिंग चार्जेस पचास हज़ार रुपये का सत्तर परसेंट, क्योंकि यदि तीस परसेंट आपके पास है प्राइमरी तो सत्तर परसेंट हो गया सेकेंडरी। ठीक है जी, इतना। तो बताइए कितना कितना लिखेंगे, पंद्रह हज़ार रुपये और फिर हमने यहाँ पे लिखा पैंतीस हज़ार रुपये। हाँ जी, are and D expenditure एक लाख रुपये है, एक लाख रुपये का अस्सी परसेंट रिलेटेड टू सेल है। यदि अस्सी परसेंट रिलेटेड टू सेल है तो इसका ना twenty percent related to production है, तो बीस हज़ार रुपये आपको यहाँ लिखना है और एक लाख का एक लाख का अस्सी परसेंट आपको यहाँ पे लिखना है। सेलिंग ओवरहेड आपके पास में है नब्बे हज़ार रुपये, सेलिंग ओवरहेड आपके पास में है नब्बे हज़ार रुपये। हाँ जी, ओपनिंग स्टॉक मुझे क्वेश्चन में दिया हुआ है कितना, चालीस हज़ार रुपये।
क्लोजिंग मेरे पास में है पचास हज़ार रुपये। अब सबको ऐड कर लो, तो दस लाख पचास हज़ार रुपये में हमने ऐड किया नब्बे हज़ार, हमने ऐड किया पंद्रह हज़ार, हमने ऐड किया फिर से पंद्रह और बीस हज़ार, तो हमारे पास आ गया ग्यारह लाख नब्बे हज़ार रुपये। हाँ जी, ग्यारह लाख नब्बे में चालीस प्लस किया, पचास माइनस किया, ग्यारह लाख अस्सी हज़ार रुपये। हाँ जी, ग्यारह लाख अस्सी हज़ार रुपये में हमने प्लस किया नब्बे हज़ार, प्लस किया साठ हज़ार, प्लस किया पैंतीस हज़ार, प्लस किया अस्सी हज़ार, तो हमारे पास आ जाएगा चौदह लाख पैंतालीस हज़ार। हाँ जी, एक बार सारी वैल्यू फिर से चेक कर लीजिए, कभी कभी गड़बड़ भी हो सकती है। तो पाँच लाख में मैंने प्लस किया तीन लाख, प्लस किया पंद्रह हज़ार, मेरे पास आ गया आठ लाख पंद्रह, प्लस दो लाख चालीस हज़ार, प्लस पच्चीस हज़ार, माइनस तीस हज़ार, मेरे पास आया दस पचास, प्लस नब्बे, प्लस पंद्रह, प्लस पंद्रह, प्लस बीस, ग्यारह नब्बे, प्लस चालीस, माइनस पचास, मेरे पास आया दस ग्यारह अस्सी। हाँ जी, ग्यारह अस्सी में प्लस किया नब्बे, प्लस किया साठ हज़ार, प्लस किया पैंतीस हज़ार, प्लस किया अस्सी हज़ार, चौदह लाख पैंतालीस। हाँ जी, चौदह लाख पैंतालीस हज़ार का हमें बीस परसेंट प्रॉफिट भी चाहिए, तो बीस परसेंट हमने लिखा यहाँ पे two lakh eighty nine thousand. अब two lakh eighty nine thousand यदि मैं ऐड कर दूँ चौदह लाख पैंतालीस हज़ार में, तो मेरे पास में कितना आ जाएगा? हाँ जी, चौदह लाख पैंतालीस हज़ार में हमने प्लस कर दिया दो लाख नवासी हज़ार, तो आपके पास आ जाएगा सत्रह लाख चौंतीस हज़ार रुपये। हाँ जी, सत्रह लाख चौंतीस हज़ार रुपये। तो इस तरीके से बेटा आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। तो मैं आपको बस यही समझाने की कोशिश कर रहा था, क्या समझाने की कोशिश कर रहा था कि cost ऑफ प्रोडक्शन से पहले और cost ऑफ प्रोडक्शन के बाद जो खर्चे आते हैं उनका ऑर्डर चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि यदि ऑर्डर चेंज हो गया तो आज की क्लास में तो बेटा आपने सिंपल क्वेश्चन किया जहां पर आपको फिनिश गुड्स की वैल्यू दे रखी थी ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक की। यदि आपको किसी क्वेश्चन में क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू नहीं दे रखी, फिनिश गुड्स की फिनिश गुड्स की नहीं दे रखी, तो उस केस में हम इस फॉर्मूले की मदद से अपना आंसर निकाला करते हैं।
गलत होगा, कल का भी काम गलत होगा, मतलब गलत ही गलत होगा। और मैं नहीं चाहता कि आपके साथ कोई गलती हो, ठीक है ना भाई।
और ये फॉर्मूले में cost ऑफ प्रोडक्शन का यदि अमाउंट ही गलत हो गया तो समझ लो कि आपके पास में क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू गलत हो गई।
तो आज के लिए बेटा इतना ही करते हैं। आप फटाफट से अपने सॉल्यूशन को नोट कीजिए और यदि आपको कोई दिक्कत हो तो मुझसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
जब क्लोजिंग गलत हो जाएगा तो अगले दिन वो ओपनिंग भी गलत हो जाएगा, इसका ना आज का भी काम गलत। तो कौन से खर्चे रिलेटेड टू प्रोडक्शन है, कौन से प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं है, ये सारी चीज़ें मेरे ख्याल से आज की क्लास में बेटा आपको समझ में आ चुकी होगी।
तो बेटा आज के लिए इतना ही करते हैं, फिर आपको नेक्स्ट क्लास में इस चैप्टर के बारे में बाकी बताएंगे कि यदि आपके पास में closing stock of finish goods की वैल्यू ना दे रखी हो तो उसे किस तरीके से निकाला जाता है और चीज़ों का ऊपर या नीचे लिखने से आंसर पे क्या फ़र्क पड़ सकता है। चलिए जी आज के लिए इतना ही करते हैं।